चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं Working Capital मैनेजमेंट, पूरी Financial management का शायद सबसे आसान चैप्टर। चलिए उम्मीद करता हूं कि आप ऑलरेडी बेसिक कॉन्सेप्ट जो है रेशो एनालिसिस के वो देख के आ रहे हैं। देखिए आपको पता है Working Capital का मतलब क्या होता है। सिंपल वर्ड्स में Working Capital का मतलब होता है the capital which is required in day to day operations of the business. और हमने देखा भी पीछे जब हमने रेशो एनालिसिस किया कि जो Working Capital होती है वो बेसिकली दो तरीके की होती है, एक ग्रॉस Working Capital और एक net Working Capital. Gross Working Capital जो कि इक्विवेलेंट होती है आपके करंट असेट्स के, और नेट Working Capital होती है current assets minus current liabilities के। अब बिजनेस की अगर हम पूरी की पूरी ऑपरेटिंग साइकिल को देखें तो बिजनेस की ऑपरेटिंग साइकिल क्या होती है। आप रॉ मटेरियल परचेज करके लाते हैं। रॉ मटेरियल जब आप परचेज करके लाते हैं तो उससे लेबर से प्रोडक्शन करवाते हैं, उसके लिए आपको वेजेस देने पड़ते हैं, आप ओवरहेड्स इनकर करते हैं। ये प्रोडक्शन साइकिल में कुछ आपको टाइम लगता है, हो सकता है दो दिन लगे, तीन दिन लगे, पंद्रह दिन लगे, वो डिपेंड करता है कि आपका प्रोडक्ट कितना कॉम्प्लिकेटेड है। उसके बाद जब आपके गुड्स तैयार हो जाते हैं तो फिनिश गुड्स वो आपके गोडाउन में पड़े रहते हैं जब तक वो सेल नहीं हो जाते। फिर सेल होने के बाद आप डेटर से अमाउंट कलेक्ट करते हैं, अमाउंट कलेक्ट करते हैं, आपके पास कैश आता है और फिर दोबारा से वही सारी चीज़ें चालू हो जाती हैं। तो एक ऑपरेटिंग साइकिल आपको दिखाई है बिजनेस में कैसे चलती है कि raw material purchase, labour incur, overheads, work in progress रहता है, फिनिश गुड तैयार होते हैं, फिर आप सेल करते हैं तो डेटर्स क्रिएट होते हैं, फिर वो आपको कैश देते हैं, फिर दोबारा से पूरी साइकिल तैयार हो जाती है। तो this is what called as operating cycle. Now अगर हम बात करें कि बिजनेस में एज ए Working Capital हमारा पैसा कहाँ कहाँ ब्लॉक होता है, बहुत सिंपल वर्ड्स में एक लेमैन लैंग्वेज में, एक आम बिजनेसमैन की भाषा में मैं आपको ये चैप्टर समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि जितना हम सिंप्लीफाई रहेंगे ना उतना अच्छा रहेगा। देखो इतना सिंप्लीफाइड और इतना अच्छा चैप्टर है कि सिर्फ आपने लेक्चर सुन लिया ना, आप कोई भी क्वेश्चन रैंडम बेसिस पे उठा लो और आज नहीं आज से दस साल बाद भी उठाओगे ना आप कर पाओगे। इतना अच्छा और सिंपल और इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो बस आपको ध्यान लगाने की जरूरत है। अगर आप बात करें तो बिजनेस में पैसा कहाँ कहाँ ब्लॉक होता है एज Working Capital, तो देखिए सबसे पहले रॉ मटेरियल में आपको बिजनेस में हर समय रॉ मटेरियल का कुछ ना कुछ स्टॉक रखना पड़ता है, यस और नो। तो जो रॉ मटेरियल का स्टॉक आपने रखा हुआ है उसमें आपका पैसा ब्लॉक ही है ना। फिर वर्क इन प्रोग्रेस में सपोज आज आपने प्रोडक्ट बनाना शुरू किया और उसको बनने में तीन दिन लग जाते हैं। सपोज आपका फर्नीचर की मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, आज आप बनाना शुरू करते हैं तो तीन दिन के अंदर जो है आपका प्रोडक्ट तैयार होता है, तो तीन दिन तक तो आपका पैसा ब्लॉक रहा, वर्क इन प्रोग्रेस। अच्छा, जितना बड़ा टाइम पीरियड होगा, सपोज पंद्रह दिन लग जाते हैं तो और ज़्यादा पैसा फंसा रहेगा, तीस दिन लग जाते हैं और पैसा फंसा रहेगा। एविएशन सेक्टर में एक एक एरोप्लेन को बनने में दो दो ढाई ढाई साल लग जाते हैं, उनका पैसा फंसा रहता है जब तक वो बन के तैयार नहीं हो जाता। तो वर्क इन प्रोग्रेस भी एक one of the important element है। इसके बाद फिनिश गुड में जब माल बन के तैयार हो गया, वो आपके गोडाउन में पड़ा हुआ है, माल बन के तैयार है, गोडाउन में पड़ा हुआ है, कोई पैसे तो नहीं आ रहे ना, तो जब तक वो बिक नहीं जाता तो आपका पैसा ब्लॉक है। सपोज बिक गया और वो उधार पे बिका, तो जब तक डेटर्स पैसा नहीं दे देते तो डेटर्स में आपका पैसा फंसा हुआ है। फिर कई बार आपको प्रीपेड एक्सपेंसेस करने पड़ते हैं, लाइक रेंट आपको एडवांस में पे करना पड़ा, ठीक है, वहां आपका पैसा फंस गया। प्लस आप हर समय बिजनेस में कुछ कैश रखते हैं for day to day expenses. तो बिजनेसमैन को देखो, कहाँ आप देखो घर में आपका अगर छोटा मोटा बिजनेस है तो आपके देखेंगे कि इन इन चीज़ों में हमेशा पैसा फंसा हुआ है, ब्लॉक है अमाउंट, रॉ मटेरियल हमेशा पड़ा हुआ है, वर्क इन प्रोग्रेस हमेशा है, फिनिश गुड बिजनेस में हमेशा होते हैं कुछ ना कुछ, बिजनेस के हमेशा डेटर्स होते हैं, बिजनेस ने हमेशा कुछ ना कुछ प्रीपेड एक्सपेंसेस किए होते हैं और बिजनेस को एक मिनिमम कैश हर समय चाहिए होता है। तो ये वो एरियाज हैं छह जहां हमेशा बिजनेस का पैसा ब्लॉक रहता है एज Working Capital, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बताया था कि जो भी हमारी Working Capital की रिक्वायरमेंट होती है उसका एक पार्ट हमारे क्रेडिटर फाइनेंस कर देते हैं। उसके लिए मैंने आपको रेशियो एनालिसिस में एक बड़ा सिंपल सा एग्जांपल दिया था कि सपोज हमारे एक लाख रुपए के डेटर हैं, हमारे एक लाख रुपए के डेटर हैं, मतलब हमने उधार पे माल बेचा, लेकिन हमें आगे से उधार मिल गया पचास हजार रुपए का या साठ हजार रुपए का उधार मिल गया। हमने एक लाख का बेचा और हमें पीछे से साठ हजार का उधार मिल गया, तो हमें आउट ऑफ पॉकेट सिर्फ फोर्टी थाउजेंड लगाने पड़े। तो कहीं ना कहीं जो क्रेडिटर्स होते हैं इस Working Capital में हमें सहारा देते हैं, ऐसी कुछ बात मैंने आपको बताई थी। तो सेम वे यहाँ पर बिजनेसमैन को इन छह कंपोनेंट्स में तो अपना पैसा फंसाना पड़ता है, लेकिन उसको कहीं ना कहीं से सहारा भी मिलता है। सहारा कैसे मिलता है? वेजेस पेबल। सपोज आज मैं अपने ऑफिस में स्टाफ रखता हूँ या आप फैक्ट्री में स्टाफ रखते हैं, तो उसको ऑन द स्पॉट वेजेस नहीं देनी। जनरली क्या होता है, एक महीने बाद वेजेस देनी होती है, तो एक महीने तक तो आप काम ले सकते हो ना। वही अगर आपको डे टू डे वेजेस देनी पड़े तो कहीं ना कहीं आपको दिक्कत आएगी, लेकिन वो एक महीने का टाइम लैग आपको मिल जाता है कि वो अभी काम करेगा लेकिन पेमेंट एक महीने बाद लेगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं? सेम वे ओवरहेड्स की अगर हम बात करें तो काफ़ी बिजनेस में छोटे मोटे खर्चे होते हैं। चलो मैं सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, चाय पानी के एक्सपेंसेस ले लो या इलेक्ट्रिसिटी बिल ले लो, जो जनरली एक मंथ या डेढ़ मंथ एक टाइम पीरियड बाद पेबल होते हैं।
एक्सपेंसेस ये डे टू डे बेसिस पे हो रहे हैं, लेकिन आपको पे नहीं करने होते, एक टाइम पीरियड के बाद स्पेसिफिक ड्यू डेट पे आपको पे करने पड़ते हैं। तो that is what overheads payable. ये भी एक तरह से आपको सहारा दे रहे हैं क्योंकि आपको डे टू डे बेसिस आप अमाउंट तो एक्रू होता जा रहा है, लेकिन पे आपको एक स्पेसिफिक ड्यू डेट पे करना है। सेम वे क्रेडिटर्स, आप रॉ मटेरियल उधार पे ले आते हैं, लेकिन ऑन द स्पॉट पेमेंट नहीं होती, आपको तीन महीने का दो महीने का क्रेडिट मिल जाता है, डिपेंडिंग आपकी मार्केट गुडविल कैसी है। तो ये भी एक आपको कहीं ना कहीं सहारा मिल गया, क्योंकि अगर आपको कैश में रॉ मटेरियल खरीदना पड़ता तो ये पैसा भी जेब से आपके लग जाता। या इसके अलावा अदर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। वैसे मैंने यहाँ पे एक इलेक्ट्रिसिटी बिल का एग्जांपल दे दिया, बट कोई भी ऐसा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस जो आपको अभी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ वक्त बाद पेमेंट करनी पड़ेगी, वो ओवरहेड्स के अंदर भी कवर अप हो जाते हैं, जस्ट ऐसे ही सेपरेटली लिख दिया। तो सिंपल सी चीज़ अगर आप देखें तो ये सारी की सारी जो है वो एक तरह से आपकी क्या है, करंट लायबिलिटीज। और अगर आप ये देखें तो सारे के सारे क्या है, करंट असेट्स। बिजनेसमैन को इन सब कंपोनेंट्स में पैसा फंसाना पड़ता है, अगर बिजनेस चलाना है उसका पैसा हमेशा इन कंपोनेंट्स में ब्लॉक रहेगा, ठीक है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ग्रॉस Working Capital. लेकिन कहीं ना कहीं उसको कुछ ना कुछ सहारा मिलता है अपने क्रेडिटर से करंट लायबिलिटीज़ की फॉर्म में, और वो अपनी Working Capital का एक पार्ट फाइनेंस कर पाता है। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि जो हमारी नेट Working Capital होती है वो होती है करंट असेट, ये तो हमारी ग्रॉस रिक्वायरमेंट थी, माइनस करंट लायबिलिटीज, क्योंकि हमारी जो कैपिटल की रिक्वायरमेंट है Working Capital की, उसका एक पार्ट हमें फाइनेंस हो जाता है हमारी करंट लायबिलिटीज से। समझ में आई बात? तो ये चारों एक बार आप बेसिक्स जो है वो नोट डाउन करिए, फिर देखते हैं कि एग्जैक्टली बिजनेस में Working Capital कैसे निकाली जाती है। अभी तक आपने अकाउंटिंग के एस्पेक्ट से समझा है कि सीधा सीधा आपने current asset minus current liability कर दिया। अब उसको जरा एक रियल बिजनेसमैन सेंस में, Financial management की सेंस में समझेंगे कि अगर हमें एग्जैक्ट कंप्यूटेशन करनी है Working Capital की तो वो कैसे होगी। उससे पहले ये चारों स्लाइडें प्लीज फटाफट नोट कर लीजिए फास्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन। बहुत सिंपल चैप्टर मैंने आपको बताया, कुछ भी इसके अंदर टेक्निकल नहीं है। आप एक बात बताओ, क्या बिजनेस में हर समय रॉ मटेरियल स्टॉक में रखना पड़ता है? जी हाँ। क्यों? क्योंकि आपको अगर प्रोडक्शन कंटिन्यू रखनी है तो रॉ मटेरियल होना चाहिए। तो क्या ये मैंने लाइन सही लिखी है? Raw material needs to keep in stock for continuous production, हाँ या ना? अब कितना रॉ मटेरियल हर समय आपको स्टॉक में रखना है वो डिपेंड करता है कि आपका प्रोडक्शन प्लान क्या है, इन्वेंट्री प्रोक्योरमेंट पीरियड कि मतलब अगर आज आप ऑर्डर करते हैं तो कितने टाइम में आपका स्टॉक आ जाता है, इसके बारे में आप कॉस्टिंग के अंदर पढ़ चुके हैं, मटेरियल कॉस्टिंग में, इसीलिए पहले आपको कॉस्टिंग पढ़ाई जाती है। इस चैप्टर में आप देखेंगे कॉस्टिंग के बहुत प्रिंसिपल्स यूज होंगे। तो बेसिकली जो रॉ मटेरियल है वो आप स्टॉक में रखते हैं कंटिन्यूस प्रोडक्शन के लिए, और वो डिपेंड करता है कि आप पर डे कितनी प्रोडक्शन करना चाहते हैं, एज वेल एज अगर आप रॉ मटेरियल आज ऑर्डर करते हैं तो आपको उसको रिसीव करने में कितना टाइम लगता है। अब let us take an example. हमने प्रोडक्शन एस्टिमेट करी नेक्स्ट ईयर के लिए कि साठ हज़ार यूनिट्स हमें प्रोड्यूस करनी है और हर यूनिट जो है हमने देखा दो किलोमीटर रॉ मटेरियल कंज्यूम कर जाएगी एंड प्राइस रुपीज टेन पर केजी, और जो रॉ मटेरियल का प्राइस है वो दस रुपये किलो है। Management estimates to keep two months inventory in stock, और मैनेजमेंट चाहती है कि हर समय दो महीने की इन्वेंट्री जो है रॉ मटेरियल की वो स्टॉक में रहे। आप सब कुछ छोड़ो, एक बनिए की कैलकुलेशन लगाओ, बनिए की लगाना, देखो साफ बता रहा हूं, एक साल के अंदर साठ हजार यूनिट्स प्रोड्यूस होंगे, साठ हजार यूनिट्स का प्रोडक्शन होगा एक साल के अंदर, यस और नो। अब दो किलो रॉ मटेरियल जो है वो एक यूनिट में लगता है, तो साठ हजार यूनिट्स में कितना रॉ मटेरियल लग जाएगा? एक लाख बीस हजार किलोमीटर जो रॉ मटेरियल है यूज होगा ड्यूरिंग द ईयर. कुछ टेक्निकल तो नहीं लिखा मैंने, पक्का श्योर, ध्यान से देखो। Sixty thousand units, two K G raw material, एक लाख बीस हजार K G raw material requirement for entire year. समझ में आ रहा है पक्का? अब अगर एक साल में एक लाख बीस हजार किलो रॉ मटेरियल लग जाएगा तो एक महीने में रॉ मटेरियल आपका कितना लगेगा? One lakh twenty thousand K G divided by twelve months. तो आपका एक महीने में दस हजार किलो रॉ मटेरियल जो है वो मोटा मोटा लगेगा, ठीक है। अब उसने क्वेश्चन में बोला है मैनेजमेंट कह के चल रही है कि दो महीने की इन्वेंट्री हमेशा स्टॉक में रखो, तो अगर एक महीने में दस हजार किलो लगेगा तो raw material to be kept in stock for two months requirement, जो क्वेश्चन में बताया है, तो दस हजार के जी अगर वन मंथ का है तो टू मंथ्स का कितना हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड के जी, हाँ या ना। और आपका जो रॉ मटेरियल का प्राइस है वो कितना है, दस रुपए किलो, यस और नो। तो अमाउंट टू बी ब्लॉक, आपका कितना अमाउंट हमेशा रॉ मटेरियल में ब्लॉक रहेगा, क्योंकि आप बीस हजार किलो का स्टॉक हमेशा रखेंगे और दस रुपए किलो आपका रॉ मटेरियल है, तो आपके दो लाख रुपए हमेशा जो है रॉ मटेरियल की इन्वेंट्री में ब्लॉक रहेंगे, यस और नो। देखो मैंने आपको क्या बताया था, पैसा कहाँ कहाँ ब्लॉक होता है एज Working Capital. सबसे पैसे पहले ब्लॉक होता है रॉ मटेरियल में, और वो कैसे निकलता है बड़ा सिंपल है। आप प्रोडक्शन एस्टिमेट करते हैं, क्वेश्चन में गिवन होगा एक यूनिट पे कितना रॉ मटेरियल लगेगा, क्या प्राइस है, वो गिवन होगा। मैनेजमेंट एस्टिमेट आपको गिवन होंगे, उसके बेसिस पे आपने निकाल लिया टोटल रॉ मटेरियल साल भर में कितना लगेगा, एक महीने में, अकॉर्डिंगली दो महीने का रखना है, तीन महीने का रखना है, जो भी है उस हिसाब से निकाल लेंगे कितना अमाउंट ब्लॉक रहेगा। देखो ये तो मैंने आपको समझाया एकदम बच्चों वाली भाषा में, अब थोड़ी आ जाए बनियों वाली भाषा पे, ध्यान से देखो, बड़ा सिंपल है। साठ हजार यूनिट्स की प्रोडक्शन है कितने महीने में, बारह महीने में। तो साठ हजार यूनिट्स को अगर मैं ट्वेल्व मंथ से डिवाइड कर दूं तो वन मंथ की प्रोडक्शन आ जाती है। अगर आप इसको देखें तो इससे आपके पास क्या आ जाता है, वन मंथ प्रोडक्शन। ये देखो शॉर्ट में भी करके दिखा दिया है, वन मंथ प्रोडक्शन आ गया, तो दो महीने की प्रोडक्शन मल्टीप्लाई बाय टू कर दिया। अब ये तो आ गई आपकी क्या यहाँ तक दो महीने की प्रोडक्शन। उस एक यूनिट में दो किलो रॉ मटेरियल लगता है तो मल्टीप्लाई बाय टू के जी, और एक के जी का प्राइस कितना है दस रुपये, तो टोटल कितना हो गया सीधे आपका दो लाख रुपए। और आसान भाषा में अगर समझना है, साठ हज़ार यूनिट्स है कि जो प्रोडक्शन होनी है, एक यूनिट में कितना रॉ मटेरियल लगेगा दो किलो, तो साठ हज़ार यूनिट्स में साठ हज़ार यूनिट्स मल्टीप्लाई बाय दो किलो, ये रॉ मटेरियल आपका बारह महीने में लगेगा, लेकिन हमें स्टॉक रखना है कितने महीने का, दो महीने का, तो ये तो आपका लगेगा बारह महीने में, यस और नो, बारह महीने में लगेगा ना भाई ये तो साठ हज़ार मल्टीप्लाई बाय टू, तो डिवाइड बाय ट्वेल्व, तो इससे पर मंथ आ गया, हमें स्टॉक रखना है टू मंथ्स का, तो ये तो आ गई आपकी quantity of raw material to be kept in stock. और इसको जब पैसों में कन्वर्ट करना है तो आप दस रुपये पर केजी से इंटू कर दो, तो ये आपका वही दो लाख रुपए आ जाएगा। तो देखिए पहले मैंने आपको सिंपल भाषा में समझाया, ये नोट आप सारा करेंगे, ये पहले पूरा नोट करिए, थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से है ये आपका एग्जाम। इसी तरीके की एडजस्टमेंट आपको क्वेश्चन में गिवन होगी। क्वेश्चन में आपको एक्चुअली हर किसी का अमाउंट निकालना है कि रॉ मटेरियल में कितना ब्लॉक होगा, डब्ल्यू आई पी में, ये सब आपको निकालने होंगे। तो सिंपल होता है, कुछ नहीं, रॉ मटेरियल का आपने देख लिया, ये आपने पूरी डिटेल कैलकुलेशन करी, ठीक है। और अगर इसी चीज़ को आप स्मॉल में करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं वो आपने देख लिया। फटाफट एक बार सारा का सारा नोट डाउन करिए, फर्स्ट ये, सेकंड ये और थर्ड ये, फास्ट। चलिए अब इसी क्वेश्चन को एक दूसरे तरीके से देखते हैं। सपोज आपको क्वेश्चन में दो इंफॉर्मेशन गिवन है कि ये गिवन है आपको कि दो लाख रुपए का अमाउंट आपका ब्लॉक रहता है इन्वेंट्री के अंदर, ठीक है। Average stock of raw material हर समय आप दो लाख रुपए रखते हैं, ये आपको सपोज क्वेश्चन में गिवन है average stock of raw material दो लाख।
और आपको ये गिवन है सपोज कि average consumption per day raw material की कितनी है, जो कि बड़ा आसान है निकालना। साठ हज़ार यूनिट्स आपको बनाने हैं, दो केजी लगता है एक यूनिट बनाने में, तो sixty thousand into two K G, this is the total consumption. तो पर मंथ कंजम्पशन के लिए आप डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दीजिए, ये आ गई आपके पास, इससे जितना आपने किया ये क्या आ गई आपके पास per month consumption, yes और नो। अब पर मंथ कंजम्पशन को अगर डिवाइडेड बाय थर्टी डेज कर देंगे तो पर डे कंजम्पशन आ जाएगी, तो इसीलिए इंटू वन बाय थर्टी, इससे आपकी पर डे कंजम्पशन आ गई। और उसे अमाउंट में निकालना है तो इंटू रुपीज़ टेन कर दिया तो तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये। चलिए ये तो मैंने निकाल के दिखा दिया। अदरवाइज सपोज ये दो इन्फॉर्मेशन आपको गिवन है कि average stock of raw material और एवरेज कंजम्पशन पर डे आपको ये गिवन है। तो अगर आपको ये गिवन है कि रॉ मटेरियल का स्टॉक आप पे कितने का पड़ा रहता है और एक दिन की कितनी कंजम्पशन होती है, तो आप दोनों को आपस में डिवाइड करके निकाल सकते हैं average raw material storage period की on an average raw material आपको कितने टाइम का स्टोर करके रखना पड़ता है। आप दोनों को जस्ट डिवाइड कर दीजिए, that is average stock of raw material divided by average consumption per day. So this will be the average holding period of raw material. तो दो lakh divided by three thousand three hundred thirty three which is sixty days या दो महीने, जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन था, आप देख सकते हैं। देखिए ये चीज़ अलग थी जो आपने निकाली, this was the working capital requirement for raw material. ये एक अलग क्वेश्चन है जिसमें ये दो चीज़ें गिवन है आपको एग्जाम में, दो चीज़ें गिवन है, अगर average stock of raw material और एवरेज कंजम्पशन पर डे, ये दोनों चीज़ें अगर आपको गिवन है तो दोनों को आप आपस में डिवाइड करके क्या निकाल सकते हैं, average raw material storage period या जिसको आप बोल सकते हैं होल्डिंग पीरियड। ठीक है, क्लियर? श्योर, एक बार इसे आप नोट डाउन कर लीजिए फास्ट। चलिए बात करते हैं डायरेक्ट वेजेस एंड ओवरहेड्स की। तो आपने ऑपरेटिंग साइकिल जब देखी थी तो उसमें सबसे पहला था कि रॉ मटेरियल, उसके बाद प्रोडक्शन के लिए आपको लेबर चाहिए होती है, ओवरहेड चाहिए होते हैं, येस और नो। तो देखिए generally direct wages and overheads are payable after specific time interval. आप, मैंने आपको बताया था कि आपने लेबर रखी तो ये नहीं कि उसको आपको डे टू डे बेसिस पे देना पड़ता है, जनरली पंद्रह दिन बाद या एक महीने बाद आप उसे पेमेंट करते हैं। तो after specific time period can be fifteen days, can be one month, generally one month से ज़्यादा नहीं होता। तो सपोज प्रोडक्शन आपकी होनी है वन लाख यूनिट्स एक साल में, डायरेक्ट वेजेस जो आप पे कर रहे हैं that is rupees ten per unit, और सपोज डायरेक्ट वेजेस जो हैं वो पेबल हैं आफ्टर फिफ्टीन डेज, हर फिफ्टीन डेज बाद डायरेक्ट वेजेस आपको पे करनी पड़ती है। मतलब बड़े ध्यान से समझिएगा, बहुत सिंपल है। पहली चीज, जब डेज में गिवन है तो आप कंप्यूटेशन भी डेज में करेंगे, और एफएम के अंदर हम स्टैंडर्ड एजम्पशन लेते हैं one year is equals to three sixty days. यहाँ हमारी स्टैंडर्ड एजम्पशन यही रहती है, हम थ्री सिक्सटी फाइव नहीं लेते थ्रू आउट द एफएम।
अब ध्यान से देखिए, 1 लाख यूनिट्स की प्रोडक्शन है, 360 डेज, 1 लाख यूनिट्स है इन अ ईयर, तो अगर मैं उसे 360 डेज से डिवाइड कर दूं तो ये मेरा क्या आ गया, पर डे कितनी प्रोडक्शन होगी, 1 lakh units divided by 360, per day production आ गई। अगर ये पर डे प्रोडक्शन आ गई और इसको मैं इंटू 15 डेज कर दूं तो ये क्या आ गया कि 15 डेज में कितनी प्रोडक्शन होगी, और 15 डेज में जितनी यूनिट्स प्रोड्यूस होंगी 10 रुपए के हिसाब से पर यूनिट डायरेक्ट वेजेस कितनी बनती है, 41,667। यस और नो, पक्का श्योर। अब देखो वो क्या कह रहा है, direct wages are payable after 15 days. जो डायरेक्ट वेजेस हैं वो 15 डेज बाद पेबल है। मतलब देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में अभी एक बात बताई, क्या बहुत सिंपल सी चीज, कहाँ कहाँ से सहारा मिलता है, वेजेस पेबल। अगर यही आपको डे टू डे बेसिस पे पे करनी पड़ती तो आपके लिए दिक्कत हो जाती, लेकिन 15 डेज तक आप काम करवाइए, 15 दिन बाद आपको पे करनी होती है, यस और नो। तो 15 डेज का ये पैसा एक तरह से आपका सहारा बन जाता है, वेजेस पेबल है, ये करंट लायबिलिटी की तरह ये आपके लिए वर्कआउट करता है, क्योंकि 15 दिन आप हमेशा सैलरी अपने लेबर की रोक के चल रहे हैं, जो कि कहीं ना कहीं आपके बिजनेस में एक तरह से Working Capital को सपोर्ट कर रहा है। आप मेरी इस लाइन को समझने की कोशिश करिए कि अगर आप अपनी लेबर की 15 डेज या 1 मंथ बाद पेमेंट करते हैं तो कहीं ना कहीं वो पैसा जो डे टू डे बेसिस पे आपको देना पड़ता, अदरवाइज आपको 15 डेज या 1 मंथ बाद देना पड़ रहा है, तो वो पैसा कहीं ना कहीं आपकी Working Capital को क्या करता है, सपोर्ट करता है। तो जो भी डायरेक्ट वेजेस है उसका जितना बड़ा टाइम पीरियड होगा, जैसे यहाँ 15 डेज था इस क्वेश्चन के अंदर, सपोज 1 मंथ होता तो अमाउंट और ज्यादा आता, तो ये जो भी अमाउंट है it's a type of current liability because it represents wages payable and it reduces your working capital requirement, क्योंकि आपको सपोर्ट करती है। अगर आपको डे टू डे बेसिस पे देना पड़ता तो आपकी जेब से अच्छा खासा कैश ये निकलता, लेकिन आपको 15 डेज बाद देना पड़ता है तो ये आपके लिए एक सपोर्ट का काम करता है। और सेम कंप्यूटेशन होती है ओवरहेड्स के लिए, उसमें बस प्रोडक्शन होगा, यहाँ डायरेक्ट वेजेस की जगह ओवरहेड रेट दे देगा और कुछ भी उसमें नया नहीं होता। तो बड़ा सिंपल है, देखो कुछ भी इसके अंदर टेक्निकल नहीं है। डायरेक्ट वेजेस एंड ओवरहेड्स में आपको डायरेक्ट वेजेस एंड ओवरहेड्स देने एक स्पेसिफिक पीरियड पे वो क्वेश्चन आपको बताएगा। क्वेश्चन में आपको प्रोडक्शन गिवन होगी, वेज रेट गिवन होगा और कितना टाइम इंटरवल है ये भी गिवन होगा। आपने कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ईयर है, डेज में गिवन है तो डेज में कर लो, डिवाइड बाय 360 करके पर डे निकाल लिया इंटू 15 डेज। यही मंथ में होता तो 1 लाख डिवाइडेड बाय 12 कर देता और 1 मंथ होता तो इंटू 1 कर देता। ये आ गया। और उसके बाद जो भी रेट है इतना आपको सपोर्ट मिल रहा है और वो आपके लिए एक तरह से करंट लायबिलिटी है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, वेजेस पेबल और सेम ओवरहेड्स के लिए। फटाफट इसको नोट डाउन करिए फास्ट। चलिए बात करते हैं वर्क इन प्रोग्रेस की।
देखिए, मैंने आपको बताया था कि कहाँ कहाँ पैसा ब्लॉक होता है इस Working Capital. रॉ मटेरियल कितना ब्लॉक होता है निकालना सीख लिया आपने। फिर यहाँ आपने देखा वेजेस पेबल और ओवरहेड पेबल, ये भी आपने निकालना सीख लिया। अब हम बात करेंगे वर्क इन प्रोग्रेस की। हमें सारे कंपोनेंट डिस्कस करने हैं। देखिए, मैं रॉ मटेरियल से सीधे वर्क इन प्रोग्रेस पे नहीं आ सकता था, थोड़ा सा मुझे वेजेस और ओवरहेड्स के बारे में बताना जरूरी था जो हमने डिस्कस कर लिया। अब हम वर्क इन प्रोग्रेस को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। तो आइए डिस्कशन करते हैं वर्क इन प्रोग्रेस पे। देखिए, वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब क्या होता है? वर्क इन प्रोग्रेस का सिंपल मतलब होता है कि जो वक्त लगा रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करने में। अब जब आप रॉ मटेरियल को फिनिश गुड के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो तीन चीजें उसमें चाहिए होती हैं, एक तो रॉ मटेरियल, दूसरा लेबर और तीसरा कुछ ना कुछ ओवरहेड्स यूज हो रहे होंगे। तो जब आप वर्क इन प्रोग्रेस की कंप्यूटेशन करते हैं कि वर्क इन प्रोग्रेस में हमेशा आपका कितना पैसा ब्लॉक रहता है, तो उसमें आपको तीन एस्पेक्ट्स देखने पड़ते हैं। One is raw material, second is amount of labour and third is amount of overhead. आइए, it is the time period involved in converting the raw material into finished goods with the involvement of labor and overheads. Accordingly, amount involved in work in progress include three aspects: this, this and this. Now, generally होता क्या, आप मेरी बात समझना। सपोज एक फर्नीचर मैन्युफैक्चरर है, उसे वो सोफा मैन्युफैक्चर करता है और उसे एक सोफा बनाने में सपोज पंद्रह दिन का वक्त लगता है। आप कहेंगे सोफा बनाने में पंद्रह दिन क्यों नहीं लग सकते भाई, लग्जरी सोफा बना रहा है। अब सपोज देखो होता क्या है, जनरली कोई भी प्रोडक्ट होता है ना, जनरली ऐसा होता है कि इन ऑल केसेस नहीं कहूंगा, जनरली कि सपोज फिफ्टीन डेज लगते हैं रॉ मटेरियल से फिनिश गुड कन्वर्ट करने बनाने में, सोफा बनाने में फिफ्टीन डेज लग रहे हैं। तो जनरली ऐसा होता है कि रॉ मटेरियल सारा का सारा इन द बिगनिंग लग जाता है, कि इन द बिगनिंग मतलब फर्स्ट सेकेंड डे में आपको सारा रॉ मटेरियल चाहिए होता है, जो भी लकड़ी हो गई या जो भी फेविकॉल हो गया, कील हो गई, जो भी चाहिए। और जो लेबर ओवरहेड्स हैं वो over a period of time, जब तक 15 डेज आपके, जब तक पूरा प्रोडक्ट बन के तैयार नहीं हो जाता, तो labour and overheads accrue evenly during the production process, पूरे प्रोडक्शन प्रोसेस में कॉन्टिन्यूस बेसिस पे होते हैं। हाउएवर क्वेश्चन में provide for different instruction, question में हो सकता है ये कह दे कि नहीं रॉ मटेरियल भी इवनली लगा, raw material at the end लगा, या लेबर ओवरहेड, क्वेश्चन में कुछ भी लिखा हो, लेकिन जनरल मैं आपको बता रहा हूं कि रॉ मटेरियल सारा बिगनिंग में लग जाता है और लेबर ओवरहेड्स जो है वो एक्रू होते हैं evenly during the production process. ये एक जनरल सी बात है, आप इसको नोट कर लीजिएगा फास्ट। अब इसके बाद देखते हैं कि वर्क इन प्रोग्रेस हमें निकालना कैसे। एक क्वेश्चन लिया है मैंने और उसमें तीन डिफरेंट केसेस जो मैक्सिमम आ सकते हैं वो भी तीनों बना दिए। सपोज प्रोडक्शन है हमारी एक लाख बीस हजार यूनिट्स की पर मंथ, मंथ है ये। रॉ मटेरियल लगता है बीस रुपए पर यूनिट से, लेबर लगती है दस रुपए पर यूनिट से, ओवरहेड लगता है फिफ्टी परसेंट ऑफ लेबर।
वर्क इन प्रोग्रेस रहता है टेन डेज के लिए। अब मैंने आपको बताया डेज में गिवन है तो आप भी डेज में ही कंप्यूटेशन करेंगे सारी। तो अगर एक लाख बीस हजार यूनिट्स पर मंथ है बच्चे, एक लाख बीस हजार यूनिट्स है पर मंथ, एक महीने में कितने दिन होते हैं सर? थर्टी डेज होते हैं। तो कहीं ना कहीं पर डे प्रोडक्शन अगर आपको निकालनी है तो वो आपकी निकल जाएगी। कितनी निकलेगी बताओ सर? पर डे प्रोडक्शन निकलेगी चार हजार यूनिट्स। यस और नो? इतनी हमारी पर डे प्रोडक्शन होगी। यस और नो? चलो अभी पहले केसेस देख लेते हैं। केस वन में गिवन है raw material, labour as well as overheads were accrue in the beginning, तीनों ही बिगनिंग में हो जाते हैं। केस टू दिया है raw material introduced in the beginning, however labour and overheads accrue evenly during the year. और ये हमारी जनरल एजम्पशन भी होती है, अगर क्वेश्चन में कुछ भी ना गिवन हो तो आप यही एज्यूम करेंगे। केस थ्री दिया raw material introduced in the beginning, however labour and overheads accrue at the end of production. तो तीनों में क्या ट्रीटमेंट होगा आपके साथ डिस्कस करूंगा, घबराइए मत, बहुत सिंपल है। देखो आपको ये समझ में आ गया वर्क इन प्रोग्रेस में तीन चीजें इन्वॉल्व है, raw material, labour and overheads. Yes और नो? सबसे पहले केस नंबर वन की बात करते हैं। केस नंबर वन जो कि हमारे पास है कि raw material, labour as well as overheads accrue in the beginning. तो अगर आपकी प्रोडक्शन एक लाख बीस हजार यूनिट्स की है पर मंथ और मंथ में थर्टी डेज होते हैं तो वन ट्वेंटी डिवाइड बाय थर्टी करूंगा तो पर डे प्रोडक्शन आ जाएगी। और वर्क इन प्रोग्रेस में टेन डेज लगते हैं, तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स है डिवाइड बाय थर्टी डेज, तो this is per day into ten days, तो ये दस दिन का जो टाइम लैग है वो आपने मल्टीप्लाई कर दिया। समझ में आया आपको शो कि दस दिन के अंदर कितना क्यूमुलेट हो जाता है और एक यूनिट पे कितना रॉ मटेरियल लग जाता है आपका, बीस रुपए का लग जाता है, तो इंटू रुपीज ट्वेंटी कितना हो गया, आठ लाख रुपए। आठ लाख रुपए हमेशा रॉ मटेरियल का नाम से वर्क इन प्रोग्रेस में आपका फंसा रहता है। अगर आप कहें तो मैं आपको थोड़ा सा इसे डिटेल में एक्सप्लेन कर दूं, कर देता हूं, या तो समझ आएगा या नहीं आएगा। देखो समझ नहीं आया तो ज़रूरत भी नहीं थी, और आ गया तो विन विन सिचुएशन है, तो डिटेल थोड़ी सी बता देता हूँ आपको। इसका मतलब क्या होता है into ten days one twenty by thirty days, समझना जरा। सपोज ये डे वन है आपका। अब डे वन अगर आपने प्रोडक्शन किसी चीज की स्टार्ट करी तो उसमें दस दिन लग जाएंगे, यस और नो, दस दिन लग जाएंगे। वो टेंथ डे की लास्ट रात को या इलेवेंथ की मॉर्निंग में बन के तैयार होगा, मतलब वो डे इलेवन पे बन के तैयार होगा। यस और नो, डे वन कोई चीज बननी शुरू हुई तो वो डे इलेवन पे बन के आपकी तैयार हो रही है। अब ये थोड़ी ना कि आप उसका इंतजार करोगे बीच में दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, पांच तारीख, कुछ काम नहीं होगा। फिर डे टू पे कुछ प्रोडक्शन स्टार्ट होगी किसी चीज की, तो वो आपकी कंप्लीट होगी जाके कब, डे ट्वेल्व पे, ट्वेल्व ही आएगा ना, हाँ। फिर डे थ्री पे आप कुछ प्रोडक्शन स्टार्ट करोगे तो वो कंप्लीट कब होगी आपकी? डे थर्टीन पे। सेम वे डे फोर पे आप स्टार्ट करोगे तो वो आउटपुट आपको कब मिलेगा? डे फोर्टीन पे। आप समझना इस चीज़ को, बहुत अच्छी चीज़ है ये। मतलब पहला आउटपुट आपको डे इलेवन पे मिला, फिर आपको पर डे आउटपुट मिलना शुरू हो जाएगा। यस और नो? तो आप समझो डे वन आपने कितने यूनिट्स की प्रोडक्शन करनी शुरू की होगी। अगर आप एक लाख बीस हजार यूनिट्स एक महीने में बनाते हो तो आप पर डे कितनी यूनिट्स बना रहे हो? फोर थाउजेंड यूनिट्स। आपने डे वन फोर थाउजेंड यूनिट्स की प्रोडक्शन स्टार्ट की होगी, फिर डे टू फोर थाउजेंड यूनिट्स की प्रोडक्शन स्टार्ट की होगी, फिर डे थ्री की होगी, फिर डे फोर की होगी। ऐसे पहले दस दिन तक सिर्फ आपका पैसा फंसा रहेगा, आपको आउटपुट कुछ नहीं मिल रहा। यस और नो? आउटपुट आपको इलेवेंथ डे से मिलना शुरू होगा। तो ये वही है, एक लाख बीस हजार divide by thirty into ten days, और रॉ मटेरियल पर यूनिट कितना है? ट्वेंटी। तो ये आठ लाख रुपए आपके हमेशा फंसे रहेंगे, क्योंकि आप कोई भी प्रोडक्शन स्टार्ट करोगे किसी दिन, वो आपको सेम डे तो आउटपुट दे नहीं रही ना, वो दस दिन बाद दे रही है, तो वो दस दिन तक पैसा आपका ब्लॉक रहेगा। और ऐसा भी नहीं है कि बीच आज आपने यहाँ पे प्रोडक्शन किया तो इसके बाद आप सीधे क्या बोलते हैं टू थ्री फोर फाइव सिक्स कोई प्रोडक्शन ना करें, आप डे टू भी करेंगे, थ्री भी करेंगे। भाई आप खुद सोचो ना, वन के बाद अगर इलेवन तक आप खाली बैठे रहे, फिर ट्वेल्व से शुरू करोगे तो क्या बाईसवें दिन आउटपुट लोगे? आउटपुट भी तो डेली बेसिस पे चाहिए। समझ में आया? नहीं समझ आया? नहीं आया? तुमने वीडियो ध्यान से नहीं देखी बेशर्मो, देखी थी तब भी नहीं आया। चलो छोड़ो, फिर एक काम करो, जो भी प्रोडक्शन होती है उसको आपने पर डे प्रोडक्शन निकालनी है, डेज आपको गिवन होंगे टेन डेज, उससे इंटू कर देना, और ये जो आपका रॉ मटेरियल का रेट है इससे इंटू कर देना, बस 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 बस, एग्जाम इससे हो जाएगा, चिंता ना करो। समझ आ गया? अरे वाह, वेरी गुड। चलिए लेबर, अब लेबर में भी सेम चीज़ होगी, सेम कहानी एकदम, कुछ उसमें नहीं आनी। एक लाख बीस हज़ार यूनिट्स पर मंथ है तो पर डे कितना हो गया? One twenty divide by thirty, work in progress is for ten days, और लेबर की पेमेंट कितनी है? टेन रुपीज़ पर यूनिट, तो इंटू टेन, तो ये लेबर की फॉर्म में चार लाख रुपए आपके फंसे रहेंगे। सेम वे ओवरहेड्स में अगर आप देखें फिफ्टी परसेंट ऑफ लेबर है, तो वैसे तो चार लाख का फिफ्टी परसेंट कर दो दो लाख, नहीं तो वैसे ही निकाल लो one lakh twenty thousand divide by thirty into ten, यहाँ फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट ऑफ रुपीज़ टेन, तो वर्क इन प्रोग्रेस में आपके हमेशा चौदह लाख रुपए, फोर्टीन लाख रुपीस फंसे रहेंगे, ये हमेशा आपका अमाउंट ब्लॉक रहेगा। समझ में आई बात? देखिए बहुत सिंप्लीफाई करके आपको समझाने की कोशिश करिए, नहीं समझ में आया तो एक बार दोबारा देख लो, इससे सिंप्लीफाई ये नहीं हो सकता। मैं आपको बता रहा हूँ ये सबसे सिंप्लीफाइड वर्जन है, इतना सिंप्लीफाइड कि मैं आपको क्या बताऊँ, किताबें खोलोगे तो आप डर जाओगे। तो वर्क इन प्रोग्रेस में सिर्फ तीन चीज़ें, मटेरियल, लेबर, ओवरहेड। जो भी प्रोडक्शन गिवन होगी पर डे निकाल लो, जितना टाइम वो बताया उससे इंटू कर दो, जो रेट है उससे इंटू कर दो, खत्म कहानी। समझ में आई बात? एक बार आप ये केस वन जो है वो पूरा नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आपको केस टू और केस थ्री के बारे में बताता हूँ फास्ट। अब केस टू की बात करते हैं। केस टू क्या कहते हैं? Raw material introduced in the beginning, however labour and overhead accrue evenly during the year. During the year नहीं, ड्यूरिंग द प्रोसेस है, ये क्लिक कर लीजिएगा। मतलब लेबर वर्क इन प्रोग्रेस सारा बिगनिंग में यूज नहीं हो जाता, evenly accrue during the process, और जनरली यही एजम्पशन होती है। तो देखिए केस टू में रॉ मटेरियल तो सेम लगेगा, one lakh twenty thousand, thirty days, ten days, twenty जो आपने सीखा था। अब क्योंकि labour and overheads day one accrue नहीं होते, सारी पेमेंट डे वन नहीं है, इवनली एक्रू होते हैं, पर डे बेसिस पे होते हैं। तो यहां पर आप एक चीज समझिए, ये कंप्यूटेशन तो सेम है, one lakh twenty thousand divided by thirty days, ये तो पर डे पर डे प्रोडक्शन आ गई, लेकिन आपको टेन डेज नहीं लेने, अब आपको यहाँ एवरेज लेनी है, क्योंकि देखो ना आप बिगनिंग मान सकते ना आप एंड मान सकते। देखो आप एक चीज को समझो, बड़े सिंपल वर्ड्स में मैं आपको समझाता हूं। अगर मैंने यहां पर बोला केस वन में इन द बिगिनिंग था लेबर एंड ओवरहेड, इसका मतलब क्या था कि डे वन जब आपने प्रोडक्शन स्टार्ट करी उसी दिन आपको लेबर को सारी की सारी पेमेंट करनी है, इसका मतलब ये था। जब आप बोलते हो इवनली, इसका मतलब आपको डे टू डे बेसिस पे पेमेंट करनी है। और जब आप बोलते हो at the end of the production, तो at the end of the production का मतलब है कि जब आपका गुड बन के तैयार हो जाएगा, फिनिश गुड वो बन जाएगा, तब आपको पेमेंट करनी है। आप समझे इस चीज का मतलब कि अगर लिखा हुआ इन द बिगनिंग तो जिस दिन प्रोडक्शन स्टार्ट हुई उसी दिन लेबर को पेमेंट करना पड़ेगा। इवनली एक्रू मतलब डे टू डे बेसिस पे आपको लेबर को पेमेंट करना है, और एट द एंड का मतलब कि लेबर को आपको पेमेंट करना है जब आपका फिनिश गुड वो पूरा कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगर आपको लेबर को पेमेंट करना है accrue evenly during the year, मतलब डे टू डे बेसिस पर, तो यहां पर आप डे वन डे टू ऐसे तो कंप्यूटेशन निकालोगे नहीं, तो हम क्या करते हैं यहां पर एवरेज ले लेते हैं। एवरेज कैसे लेते हैं? देखो अगर बिगिनिंग में पे करना पड़ता सारा का सारा, तो अभी आपने देखा कि आपने यहां पर कितने लिए थे, टेन डेज, यस और नो।
अगर यही चीज आपको एंड में पेमेंट करनी है कि मतलब जब आपका फिनिश गुड बन जाएगा पूरा उसके बाद आपको लेबर को पेमेंट करनी है, तो लेबर में तो आपका कुछ पैसा फंसा ही नहीं, जीरो हो गया। बिगनिंग में करनी है तो टेन डेज तक आपका पैसा वो ब्लॉक रहेगा, क्योंकि टेन डेज बाद वो लेबर आउटपुट देगी, पैसा आपने उसको शुरुआत में दे दिया। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? अगर लेबर डे वन आती गए पैसा चाहिए और उससे माल दस दिन बाद आपको मिलेगा, तो दस दिन तक वो पैसा आपका लेबर पे फंसा रहा ना। हाँ, लेबर कहती है डे टू डे बेसिस पे देना तो बात अलग है, बट लेबर कहती है एट द एंड जब माल बन जाएगा तब पैसे देना, तो आपका तो जीरो पैसा ब्लॉक हुआ ना वर्क इन प्रोग्रेस में। तो यहां पर इस केस के अंदर वो क्या कह रहा है, इवनली, मतलब डे टू डे बेसिस पे। तो ना हम बिगनिंग के एजम्पशन ले सकते हैं ना एंड की। बिगनिंग की ले लेते हैं तो टेन डेज हो जाता है, एंड की ले लेते हैं जीरो, बट यहाँ तो हम कुछ भी नहीं ले सकते, तो इसलिए हम एवरेज ले लेते हैं zero plus ten days divided by two, that is five days. समझ में आई बात? या आप बिगनिंग को सीधे हाफ कर दीजिए, एक ही बात है। तो zero plus ten days divided by two, ये हमने क्यों किया, just to take the average into ten, कितना हो गया दो लाख। फिर सेम वे ओवरहेड्स में ये rupees five, ten days into half ऐसे लिखिए या zero plus ten by two के लिखिए, कुछ भी तरीके से हो सकता है बुक में लिखा हो, इसलिए मैंने दोनों तरीके यहाँ मेंशन कर दिए। एक लाख। समझ में आई बात? श्योर, पक्का क्लियर है? देख लो, बिगनिंग है तो हमें पेमेंट करना है, ये लीजिए आपकी सिंप्लीफिकेशन के लिख भी दिया। अगर बिगनिंग में है तो लेबर को डे वन पेमेंट चाहिए, तो डब्ल्यू आई पीरियड के लिए आपको अमाउंट ब्लॉक हो गया, इसलिए आपने यहाँ पे पूरा टेन डेज लिया। एंड में है तो लेबर को एंड में पेमेंट करना है, डब्ल्यू आई पी में आपका कोई अमाउंट ब्लॉक नहीं होगा। जैसे केस थ्री आप देखिए, raw material introduced in the beginning, however labour and overheads accrue at the end of the production. तो आप देखेंगे केस थ्री में कि रॉ मटेरियल तो बिगनिंग में था आठ लाख, लेकिन लेबर में जीरो डेज कोई आपका अमाउंट ब्लॉक नहीं हुआ। सेम वे ओवरहेड्स में कोई आपका अमाउंट ब्लॉक नहीं हुआ, कोई पैसा ब्लॉक नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि डब्ल्यू आई पी में कोई पैसा ब्लॉक नहीं हो रहा। हाँ, मिड में है तो या आप एवरेज ले लो, और या सिंपली जो भी आपका डब्ल्यू आई पी का पीरियड है उसको आप सीधे दो से डिवाइड कर दो। तो तीनों केसेस आपको बहुत सिंपल वे में समझा दिए, एक बार इसको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, बड़े अच्छे से देख लीजिए। ऑलमोस्ट ये टेक्निकल पार्ट जो है इस चैप्टर का यहाँ पर आपका ओवर भी होता है। अच्छे से इसके नोट्स बनाइए और फटाफट इसको एक बार सारा का सारा जितना आपने यहाँ तक किया है बड़े अच्छे से बैठ के सारा का सारा एक बार रिवाइज करिए फास्ट। चलिए, अभी तक जो भी हमने पढ़ा उसकी एक समरी देख लेते हैं। रॉ मटेरियल के लिए हमें क्या करना है कि जो भी प्रोडक्शन गिवन है पूरे साल की उसको ट्वेल्व से या थ्री सिक्सटी से डिपेंड करता है कि जो स्टॉक पीरियड है वो हमें मंथ में गिवन है या डेज में। अगर मंथ में गिवन है तो यहाँ ट्वेल्व से डिवाइड करके इंटू जो भी मंथ है, और डेज में गिवन है तो यहाँ थ्री सिक्सटी से डिवाइड करेंगे डिवाइड करेंगे और जो भी डेज है।
तो इससे आपके पास आ जाएगा क्वांटिटी, ठीक है, और उसको आप इंटू कर देंगे पर यूनिट प्राइस से, तो आप पे आ जाएगा कि रॉ मटेरियल में कितना पैसा ब्लॉक होता है। Same way direct wages overhead में जो भी प्रोडक्शन है उसे 12 या 360 से डिवाइड करेंगे। मैं ज्यूम कर रहा हूँ कि प्रोडक्शन आपको पर ईयर बेसिस पे गिवन है। फिर जो भी टाइम लैग आपको गिवन है 1 मंथ या डेज व्हाटसोएवर, अकॉर्डिंगली 12 360 लेंगे इनटू वेज रेट, ठीक है। वर्क इन प्रोग्रेस में सेम है प्रोडक्शन 12 360। देखो पहला स्टेप तो सब में सेम है, अगला जो है सब में क्वेश्चन में गिवन होता है। आप देखो सबका एक अपना टाइम पीरियड होगा जो आपको हमेशा गिवन होगा। ये समरी इसीलिए करवा रहा हूँ just to boost up your confidence, ठीक है। अब यहाँ पे वर्क इन प्रोग्रेस में टाइम पीरियड आपको देखना पड़ेगा। अगर बिगिनिंग है तो WIP का जो पीरियड गिवन है एज इट इज आपको ले लेना है, ठीक है। मिड गिवन बोला है उसने कि accrue on day to day basis, जिसके लिए वो वर्ड यूज करता है accrue on day to day basis. तो उस केसेस में आपको क्या करना है, जो भी आपको WIP का पीरियड है सिंपली आप उसको 2 से डिवाइड कर दो, दैट्स इट। और अगर एंड गिवन है तो फिर वो आपको 0 लेना है, समझ में आई बात। और इनटू अगर रॉ मटेरियल है तो प्राइस पर यूनिट से करना है, लेबर निकालोगे तो वेज रेट से इंटू करोगे, ओवरहेड निकालोगे तो ओवरहेड। और इसमें तीन चीजें आती हैं, एक तो रॉ मटेरियल, दूसरा आपका लेबर और तीसरा आपका ओवरहेड। समझ में आया? ये एक समरी जो है यहाँ तक आपको जो बताई है, इसको एक बार आप नोट डाउन कर लीजिए। एग्जाम टाइम पे सिर्फ ये समरी आपको देखनी है, आपको सब कुछ जो है फटाफट रिकॉल हो जाएगा। चलिए, अगर अभी तक आपने सारी वीडियोस बड़े अच्छे से देखी हैं इसकी, तो एक बहुत अच्छा डाउट आपके मन में आना चाहिए, जिसकी आप हेडिंग भी देख सकते हैं, मैंने बनाई है, भयंकर डाउट मन में आना चाहिए। अब ये भयंकर डाउट क्या है? ये भयंकर डाउट आपके मन में ये आना चाहिए कि सर आप गलत पढ़ा रहे थे। मतलब सर बड़ी मुश्किलों से तो दिमाग में बैठा है और अब आप क्या बोल रहे हो। ध्यान से समझना। सपोज प्रोडक्शन हुई साल भर में 60,000 यूनिट्स की, ठीक है। सर आपने ये बताया कि जो रॉ मटेरियल लेना है वो लेना है प्रोडक्शन डिवाइड बाय 12 इंटू 360, ये रॉ मटेरियल स्टॉक मिला। लेकिन रॉ मटेरियल सिर्फ उसमें थोड़ी ना लगा होता है जो गुड्स प्रोड्यूस हुए, जो गुड्स अभी हमारे वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर है उसमें भी तो हमारा रॉ मटेरियल ऑक्यूपाइड है। तो जो रॉ मटेरियल की कंजम्पशन है ड्यूरिंग द ईयर वो तो सम है used in goods produced during the year plus used in work in progress.
आप मेरी बात समझे? यहां पर मैंने क्या लिखवा है, प्रोडक्शन डिवाइड बाय 12 कर लो, लेकिन जो आपका raw material during the year use हो रहा है वो सिर्फ प्रोडक्शन में थोड़ी ना यूज हो रहा है, वो प्रोडक्शन में भी as well as work in progress में भी कुछ ना कुछ यूज हो रहा है। फिर आप यहाँ प्रोडक्शन क्यों ले रहे हो सिर्फ सर? ये डाउट आपके मन में पता नहीं आया होगा या नहीं, और नहीं आया तो अब आ गया। बड़े ध्यान से समझना, इसका आंसर मैं आपको देने जा रहा हूं। और ये मैं वीडियो सिर्फ आपको इसलिए बना पढ़ा रहा हूं कि अगर आपका सबसे कॉम्प्लिकेटेड पेपर आ गया जिसमें उनका मकसद सिर्फ एक या दो बच्चों को पास करना है पूरे हिंदुस्तान में, तो कम से कम जो हमारे 1000 बच्चे पढ़ रहे हैं वो तो जरूर पास होंगे, हम उसको भी फेल करेंगे। जब पेपर मुश्किल आना होता है ना, इस तरह की चीज़ें पूछी जाती हैं, ये के बुक में भी नहीं है कहीं पर दूर दूर तक, लेकिन कंसेप्चुअल है, आप इसको समझेंगे तो समझ आएगा। आप ध्यान से समझिएगा। समझ में आ गया? जो कंजम्पशन है वो used in goods produced during the year as well as work in progress, दोनों होना चाहिए, लेकिन हम सिर्फ प्रोडक्शन लेते हैं। देखो मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ। सपोज प्रोडक्शन हुई 1 लाख यूनिट्स की और क्लोजिंग WIP में 10,000 यूनिट्स हैं, तो रॉ मटेरियल तो इस पे भी लगा है एज वेल एज इस पे भी लगा, बट हम तो प्रोडक्शन ले रहे हैं। तो देखो मैं आपको थोड़ा सा प्रोसेस कॉस्टिंग पे लेके जाऊंगा, आपने प्रोसेस कॉस्टिंग पढ़ा है मेरे साथ, वहां आप देखते हैं, देखो क्लोजिंग WIP है तो कुछ ओपनिंग WIP भी तो होगा, यस और नो? आप एक बात बताओ, मैं सपोज क्लोजिंग WIP 10,000 units है, ओपनिंग भी 10,000 यूनिट्स है, मैं दोनों को सेम मान लेता हूं। आपने प्रोसेस कॉस्टिंग में ये बात पढ़ी थी अच्छे से कि अगर 1 लाख यूनिट्स प्रोड्यूस हुए हैं तो पहले ये जो ओपनिंग WIP में 10,000 यूनिट्स पड़े हुए हैं ये यह वाले कंप्लीट होंगे, यस और नो? भाई 10,000 जो आपके पास ओपनिंग WIP के अंदर पड़े हुए हैं, सबसे पहले आप इसको कन्वर्ट करते हो फिनिश गुड्स में, तो 1 लाख का जो इस साल प्रोडक्शन हुआ उसमें से 10,000 तो बने हैं आउट ऑफ ओपनिंग WIP, और बाकी जो 90,000 हैं वो बने हैं करंट ईयर, यस और नो? अब जो ओपनिंग WIP से 10,000 यूनिट्स तैयार हुए हैं उनमें रॉ मटेरियल तो पिछले साल यूज हो गया होगा, क्योंकि raw material generally in the beginning लग जाता है, मैंने आपको बताया था, हाँ या ना? पक्का श्योर? तो जो करंट ईयर में 1 लाख यूनिट्स बनी है उसमें 10,000 तो ओपनिंग WIP से तैयार हुए हैं जिसका रॉ मटेरियल पिछले साल लग गया होगा, 90,000 यूनिट्स जो करंट ईयर में है उसमें करंट ईयर का रॉ मटेरियल लगा होगा। बट जो इस साल की क्लोजिंग WIP है 10,000 यूनिट्स की, इसमें सारा का सारा जो रॉ मटेरियल है वो देखो मैंने एरो भी बना दिया है, सारा का सारा करंट ईयर का रॉ मटेरियल लगा होगा। मतलब out of the production of 1 lakh units, 90,000 units have been produced out of the current year raw material, as well as these 10,000 units which are of closing WIP contain the raw material of present year. तो अगर 90,000 और 10,000 को आप ऐड करें तो टोटल हो गया 90 प्लस 10 कितना, 1 लाख। 1 लाख ही हुआ ना कि 1 लाख यूनिट्स में हमारा रॉ मटेरियल कंज्यूम हुआ है। आप समझ गए मेरी बात? तो कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल आप देखें तो equivalent I raw material used in production. भाई प्रोडक्शन 1 लाख यूनिट्स की थी ना, यहाँ देखो 1 लाख ही आया ऐसा क्या कर गए आप? दोबारा बताता हूँ, ध्यान से देखो, समरी करता हूँ। रॉ मटेरियल जो कंज्यूम होता है वो प्रोडक्शन में होता है एज वेल एज जो गुड्स वर्क इन प्रोग्रेस है दोनों में होता है। हाँ सर ये बात समझ में आ गई। देखो जनरली प्रैक्टिकल लाइफ में जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी होता है उतना ही डब्ल्यू ओपनिंग डब्ल्यू आई पी होता है। प्रैक्टिकल लाइफ में दो प्रोसेस कॉस्टिंग में हम अलग अलग पढ़ते थे, प्रैक्टिकली दोनों सेम होते हैं। अब ठीक है, आपने इस बार 1 लाख यूनिट्स की प्रोडक्शन करी तो सबसे पहले जो ओपनिंग डब्ल्यू आई पी के यूनिट्स हैं उससे आपने 10,000 यूनिट्स तैयार कर लिए, तो उसमें पिछले साल का रॉ मटेरियल यूज हुआ, उसका एक करंट ईयर से कोई लेना देना नहीं है। तो जो बाकी 90,000 यूनिट्स आपने बनाए उसमें करंट ईयर का रॉ मटेरियल लगा। यस नो। अब क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी है कितना, 10,000 यूनिट्स। क्लोजिंग अब डब्ल्यू आई पी आपका 10,000 यूनिट्स, तो इसमें भी करंट ईयर का रॉ मटेरियल लगा होगा। तो एक तरह से करंट ईयर का रॉ मटेरियल 90 प्लस 10,000 1 लाख यूनिट्स में ही लगा है, जो कि आपकी सीधी सीधी प्रोडक्शन के इक्वल है। तो कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल जो है वो हमेशा रॉ मटेरियल की प्रोडक्शन के इक्वल आती है बाय डिफॉल्ट, और वो इसलिए आती है क्योंकि क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी और ओपनिंग डब्ल्यू आई पी इन जनरली वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। देखिए in our questions consumption of raw material will be equivalent to raw material used in production. However, it may change. ये चेंज हो सकती है if opening WIP is not equivalent to closing WIP. For example, let us take an example now. Suppose ये यहाँ पर 10,000 ना होके 8,000 होता, तो उस केस के अंदर यहाँ पे कितना आता, 8,000, तो यहाँ कितना आता ये 92,000। तो फिर यहाँ पर जो आपकी रॉ मटेरियल कंजम्पशन होती वो कितनी होती, 92,000 plus 10,000 comes out to be how much, 1,02,000। अगर दोनों सेम नहीं होते ओपनिंग डब्ल्यू आई पी तो वो फिर चेंज हो सकता है, बट हमारे क्वेश्चन में कभी भी ऐसा नहीं आएगा। वर्स्ट केस सिनेरियो में इन्होंने एक भी क्वेश्चन तक इसका डेवलप नहीं किया आपके लिए। वर्स्ट केस सिनेरियो में हमारे एग्जाम में आ जाता है कि ओपनिंग डब्ल्यू आई पी की अलग अलग इंफॉर्मेशन है तो कैसे निकालना है वो मैं आपको बस बता रहा हूँ। हाँ, अगर न्यू बिजनेस है तो उसमें कोई W I opening W I P नहीं होती, सिर्फ क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी होगी। भाई न्यू बिजनेस है, कोई ओपनिंग डब्ल्यू आई पी तो होगी नहीं। तो उस केस के अंदर अगर न्यू बिजनेस है तो आप खुद बताओ कि कंजम्पशन आप किस तरीके से निकालेंगे। भाई कंजम्पशन उस केस में अगर न्यू बिजनेस है तो आप खुद बताओ उस साल टोटल कंजम्पशन जो होगी रॉ मटेरियल की वो कैसे निकलेगी। एक तो जो रॉ मटेरियल यूज हुआ प्रोडक्शन में, ठीक है, एज वेल एज जो रॉ मटेरियल यूज होगा इन क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी, क्योंकि इस बार कोई भी, क्योंकि देखो इस बार जो सारी की सारी प्रोडक्शन होगी वो करंट ईयर के रॉ मटेरियल से होगी, कोई ओपनिंग का हमारे पास बेस ही नहीं है। जैसे अभी आपने पिछले में देखा, मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं आपको। सपोज एस्टिमेटेड प्रोडक्शन है एक लाख बीस हजार यूनिट्स का। अब एक बात बताओ, कोई ओपनिंग डब्ल्यू आई पी तो है नहीं अगर ये न्यू बिजनेस है, तो सारा का सारा कहाँ से लगेगा? करंट ईयर के रॉ मटेरियल से। वर्क इन प्रोग्रेस है वन मंथ का, कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल है इतना, management estimate to keep two months inventory in stock, और ये टू मंथ्स किसका? टोटल कंजम्पशन का, अगर बाय डिफॉल्ट है ये तो। तो total consumption this time will be the consumption जो प्रोडक्शन के लिए हुई है एज वेल एज जो क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी के लिए हुई है, क्योंकि इट्स अ न्यू बिजनेस। तो in case of production it's clear one lakh twenty thousand units. Now for closing W I P you have one month. देखो ये मैं इस समय इसलिए करवा रहा हूँ, डब्ल्यू आई पी आप कर चुके हैं, रॉ मटेरियल पे आप इस चीज़ को डिस्कस नहीं कर सकते थे क्योंकि आपको उस समय डब्ल्यू आई पी नहीं पता था। तो डब्ल्यू आई पी आपका वन मंथ का होता है, तो one lakh twenty thousand divide by twelve into one month, इसको अगर आप करें तो टेन थाउजेंड यूनिट्स आती हैं। तो इस साल जो आपका रॉ मटेरियल ब्लॉक होगा वो एक लाख बीस हज़ार यूनिट्स इसमें और टेन थाउजेंड यूनिट्स इसमें, तो total blockage, total consumption of raw material जो होगी वन लाख थर्टी थाउजेंड होगी ड्यूरिंग द ईयर. और आपको दो मंथ का स्टॉक रखना है तो एक लाख तीस हज़ार divide by twelve multiply by two, और एक यूनिट दस रुपए की है तो this is two one triple six seven. समझ में आई बात? श्योर। हाँ, अगर ये ओल्ड बिजनेस होता, ऑलरेडी हम ये बिजनेस चल रहा होता, फिर कोई दिक्कत नहीं थी, इग्नोर करते हम डब्ल्यू आई पी को। रॉ मटेरियल आपका जो आप यहाँ पर लेते वो लेते on the basis of production, जो आपको बताया एक बीस divide by twelve into two into ten, that is two lakh. तो एक बहुत ही अच्छा वीडियो, बेशक दो बार देखो, तीन बार देखो, लेकिन कोशिश करो क्योंकि इससे आप हर तरह के पेपर के लिए एफएम के तैयार हो जाते हैं। तो चलिए एक समरी आप लोगों के लिए अब तैयार करिए इसकी। अगर ओल्ड बिजनेस है और opening and closing W I P different है तो total consumption of raw material कैसे निकालोगे? जो भी प्रोडक्शन की यूनिट्स की वन है उसमें क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी ऐड कर दो, ओपनिंग डब्ल्यू आई पी माइनस।
बट अगर कोई information opening and closing WIP की सेपरेट गिवन नहीं है तो सिंपली जो रॉ मटेरियल कंजम्पशन है वो रॉ मटेरियल प्रोडक्शन के इक्वल ही होगा, जो अभी तक आपने सारा किया, और 99.9% क्वेश्चन इसी पे ही आएगा, इसी पे आता है। न्यू बिजनेस है तो total consumption of raw material जो है वो क्या होगी, टोटल रॉ मटेरियल जितना प्रोडक्शन में यूज हुआ एज वेल लेस जो क्लोजिंग WIP में है उससे कंजम्पशन आपकी निकल जाएगी। वंस आपने कंजम्पशन निकाल ली रॉ मटेरियल की तो उससे आप रॉ मटेरियल की इन्वेंट्री की वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि जो भी कंजम्पशन है उसको 12 या 360 से डिवाइड करेंगे into holding period into rate per unit. देखिए अब आप यहाँ पर एक चीज़ समझिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा कि सर आपने पहले जब समरी पढ़ाई थी ये पुरानी वाली जो आप देख चुके हैं, तो आपने यहाँ प्रोडक्शन लिखवाया था, तो प्लीज़ इस चीज़ से मत घबराइएगा, मैं आपको बता रहा हूँ प्रोडक्शन ही आपका कंजम्पशन होता है, क्योंकि हमारे क्वेश्चन ही ऐसे डिज़ाइन होते हैं। ये अगर इन डेप्थ आप घुसते हैं, ओपनिंग क्लोजिंग WIP different है या न्यू बिजनेस है, तब प्रोडक्शन कंजम्पशन के इक्वल नहीं होता, तब आपको कंजम्पशन लेना पड़ता है। समझ में आई बात? तो उम्मीद करता हूँ यहाँ आपके सारे डाउट अब क्लियर हो गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। समरी आप अच्छे से बना लीजिए और एक बार सारा का सारा यहाँ तक ए टू जेड अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। चलिए बच्चों अब देखते हैं फिनिश गुड का वैल्यूएशन कैसे हो। तो देखिए फिनिश गुड हर समय हमें स्टॉक में रखने पड़ते हैं टू इंश्योर कि कॉन्टिन्यूस सेल होती रहे। अब इसमें जो वैल्यू का कंप्यूटेशन सेम है एकदम एज वर्क इन प्रोग्रेस, मतलब मटेरियल लेबर ओवरहेड तीनों लेने हैं, लेकिन इसमें सिर्फ इतना डिफरेंस है कि आपको ये जो मटेरियल लेबर ओवरहेड लेने will be taken for the entire period, मतलब इसमें कोई mid beginning accrue day to day basis का कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि फिनिश गुड में का मतलब क्या है कि मटेरियल भी लग चुका, लेबर भी लग चुका, ओवरहेड भी। ध्यान से देखिए, सपोज प्रोडक्शन है आपकी 60,000 यूनिट्स पर ईयर की, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में मटेरियल लेबर एंड ओवरहेड आपकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आती है 70 रुपये पर यूनिट आती है, और हर समय आप 2 मंथ की प्रोडक्शन के इक्विवेलेंट फिनिश गुड हर समय अपने पास स्टॉक में रखते हैं। तो working capital requirement in respect of finish goods, आप कितना पैसा उसमें फंसा के रखते हैं भाई, 60,000 आप प्रोडक्शन करते हैं पूरे साल में, तो एक महीने की production divide by 12 months into 2 months करेंगे तो आपको आ जाएगा कि 2 महीने की कितनी प्रोडक्शन है। अब finish good are measured at cost, तो कॉस्ट कितनी है 70 रुपये सीधे इंटू 70। आप देखिए यहाँ पे 60,000 divide by 12 into 2 into 70, ये आपको अलग अलग करना है तो आप वैसे कर लीजिए, 60 बाई 12 इंटू 2, पहले आपने मटेरियल का ले लिया और फिर आपने लेबर का ले लिया। समझ में आई बात? इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। क्लियर? तो इसमें तो कुछ भी नहीं है जो technical aspect work in progress में थे उसके मुकाबले।
हाँ, इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, कई बार क्वेश्चन में एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड दिए होते हैं तो आपको उसे कंसिडर नहीं करना अनलेस वो क्वेश्चन में स्पेसिफिकली ये ना गिवन हो कि वो प्रोडक्शन से रिलेटेड है। ये चीज़ थोड़ा सा नोट रखिएगा आप, ये कॉस्टिंग में भी हमारा डाउट रहता है तो इसलिए मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। समझ में आई बात? फटाफट ये तीनों चीज़ें आप नोट करिए फास्ट। चलिए, आपने मेजॉरिटी सारे पार्ट्स देख लिए, रॉ मटेरियल किस तरीके से निकलेगा, वर्क इन प्रोग्रेस किस तरीके से निकलेगा, फिनिश गुड का कंप्यूटेशन कैसे होगा। इसके बाद आता है कैश। तो देखिए कैश के लिए कोई फॉर्मूला नहीं है, इसकी सीधी सीधी इन्फॉर्मेशन होती है कि ऑर्गेनाइजेशन इतना कैश मेंटेन करना चाहती है, तो वो सीधी सीधी फिगर होती है। प्रीपेड एक्सपेंसेस को भी लेके इंस्ट्रक्शंस क्वेश्चन में प्रोवाइड होंगी। फॉर एग्जांपल रेंट है 3 लाख रुपीस पर ईयर और rent of 2 months payable in advance. तो अगर 3 लाख रुपए साल का और 2 महीने का एडवांस में पेबल है तो 3 lakh divided by 12 month per month का आ जाएगा, इंटू 2 मंथ करेंगे। अब देखो ये भी अगर आप सीखेंगे मेरे से तो सही नहीं है, क्योंकि आप मेरे से अच्छा अकाउंट जानते हैं इस समय। 3 lakh divide by 12 into 2,000 rupees का जो रेंट है वो प्रीपेड रेंट है जो आप शो कर देंगे। समझ में आई बात? तो अब इस लिस्ट में आप raw material, work in progress, finish good, prepaid expense, cash ये देख चुके हैं। अब सिर्फ सिंगल आइटम आपकी इस लिस्ट में रह गई है, दैट इज द डेटर्स। फटाफट एक बार आप सारा नोट डाउन करिए फास्ट। चलिए करंट असेट्स का लास्ट कंपोनेंट देखते हैं, दैट इज द रिसीवेबल, और बहुत ही इंटरेस्टिंग। देखिए कितना पैसा आपका डेटर्स में ब्लॉक रहेगा वो डिपेंड करता है दो कंपोनेंट्स पर कि आपकी कितनी क्रेडिट सेल्स हैं और आपका कलेक्शन पीरियड कितना है। जितना बड़ा कलेक्शन पीरियड रहेगा या जितनी ज़्यादा क्रेडिट सेल्स आपकी रहेगी उतना आपका ज़्यादा पैसा ब्लॉक रहेगा। लेकिन यहाँ आपको अब थोड़ी सी बड़े बच्चों वाली बात सिखानी है। बड़े बच्चों वाली मतलब सर देखिए बड़े ध्यान से समझना, बड़ा सिंपल सी चीज़ है। जब आप सेल करते हैं तो सेल में दो एलिमेंट्स इंक्लूड होते हैं, एक होता है कॉस्ट ऑफ सेल्स और एक होते हैं प्रॉफिट। यस और नो। सपोज आपने कोई प्रोडक्ट 100 रुपये का बेचा तो 80 रुपये की उसमें कॉस्ट है और 20 रुपये का उसमें आपका प्रॉफिट है, ठीक है। तो आपको प्रॉफिट की थोड़ी ना रिक्वायरमेंट है, वो तो आप कमाएंगे, वो तो अर्निंग्स है आपकी। आपको तो जो सेल करने के लिए पैसे की ज़रूरत है वो इस 80 रुपये की ज़रूरत है। अगर आपके पास ये 80 रुपये होंगे तो आप माल बना पाएंगे और 100 रुपये का बेच पाएंगे। तो आपकी Working Capital रिक्वायरमेंट ये 80 रुपये है, ना कि पूरी की पूरी 100 रुपये। देखो अकाउंट्स के अंदर हम Working Capital निकालते हैं तो हम क्या करते हैं, करंट असेट में से सीधे सीधे करंट लायबिलिटी माइनस कर देते हैं जो बैलेंस शीट में दिख रही होती है। बैलेंस शीट में जो करंट असेट दिख रहे हैं या करंट लायबिलिटी, इस दोनों को माइनस। अब सपोज यहाँ डेटर दिख रहे हैं आपके 1 लाख रुपए के। देखो डेटर को आपने सेल किया सेल्स प्राइस पे, Sales price is rupees 100 per unit, but this is not your genuine working capital requirement because this includes a part of amount as a profit. Your genuine working capital requirement is rupees 80. So the sales include the cost of sales as well as the profits. जब आप छोटे बच्चे थे तो मैं आपको ये बात समझाता था कि current asset minus current liability कर दो, बात बन जाएगी। अब आप बड़े बच्चे हैं, एफएम पढ़ रहे हैं। Profit are the earnings exactly, not the working capital requirement. Cost of sales is the businessman investment. Yes or no? और जब आप बात करते हैं ना कॉस्ट ऑफ सेल की, तो it includes cost of production, admin expense, sale promotion expense, all things. समझ में आई बात? सब इसके अंदर इंक्लूड होता है। समझ में आई बात? श्योर। तो आपको जब रिसीवेबल्स that is debtors का अमाउंट लेना है, that is not on sales price, you have to see the cost of sale. Let us see, the sales price is rupees 10 per unit, the profit is 20% on sale. Sales during the year is 1 lakh units and credit period is save 3 months. So if you will see sales price जो है आपका वो कितना है, 10 रुपए per unit, profit 20% on sale. तो एक तरह से आपकी कॉस्ट ऑफ सेल 8 रुपए है। अब सेल्स ड्यूरिंग द ईयर आपकी कितनी होती है, 1 लाख यूनिट्स होती है। तो 1 लाख यूनिट्स को आप डिवाइड कर देंगे 12 मंथ से, तो पर मंथ की सेल आ जाएगी। इंटू 3 मंथ कर देंगे क्योंकि क्रेडिट पीरियड आपका 3 मंथ है, तो ये आ गया 3 मंथ्स की सेल। और इसको आप 8 रुपये से इंटू करेंगे, ना कि 10 रुपये से, क्योंकि आपकी जो Working Capital रिक्वायरमेंट है वो कॉस्ट ऑफ सेल पे आएगी, ना कि सेल्स प्राइस पे। तो working capital requirement for debtors are rupees 2 lakh. ठीक है, यहाँ पे 10 मत कराना, सेल प्राइस मत ले लेना, बड़े बच्चे हो चुके हो, समझ में आई बात। आपको क्या लेना है, कॉस्ट ऑफ सेल लेना है, समझ में आई बात? श्योर। सिर्फ इतनी सी बात है जो मैंने आपको सिंपल वर्ड्स करके सारी की सारी चीज़ें यहाँ प्रोवाइड करी। फटाफट इसको एक बार सारा का सारा आप नोट डाउन कर लीजिए, फॉर्मूले के तौर पे इसको भी एक बार नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, कॉन्सेप्चुअली तो समझ में आ गया, फॉर्मूला कैसे लिखना है वो भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, और अगर क्वेश्चन में सिर्फ सेल वर्ड लिखा हुआ है तो फिर आप उसे क्रेडिट सेल ही मान लेंगे सारा का सारा। हाँ, अगर स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है तो बात अलग है। क्लियर? फटाफट नोट करिए फास्ट। तो चलिए बच्चों, करंट असेट्स के सारे कंपोनेंट हमारे ए टू जेड ओवर हो चुके हैं। करंट लायबिलिटीज में वेजेस ओवरहेड हमने ऑलरेडी देख लिया था, अब देख रहे हैं क्रेडिटर्स। देखिए क्रेडिटर्स जो है वो डिपेंड करता है कि आपकी रॉ मटेरियल की कंजम्पशन कितनी है। सर क्रेडिटर तो परचेजेस पे डिपेंड करते हैं, कंजम्पशन से क्या लेना देना। तो मैंने परचेजेस भी आपके लिए लिख दिया, लेकिन अभी बताऊंगा मैंने कंजम्पशन क्यों लिखा था ओरिजिनली। तो क्रेडिटर डिपेंड करते हैं आपने कितना रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हैं अपने क्रेडिटर से, प्लस वो आपको कितने वक्त का उधार देते हैं।
तो बेसिकली अगर आप क्रेडिटर्स की बात करते हैं तो उसमें सिर्फ एक ही एस्पेक्ट इन्वॉल्व है, that is the cost of raw material. कोई लेबर कोई ओवरहेड इन्वॉल्व नहीं होगा, यस और नो। जैसे सिंपल सा एग्जांपल कि raw material purchase during the year 1 lakh units, ठीक है, रॉ मटेरियल का प्राइस है बीस रुपये पर यूनिट और क्रेडिट हमें मिल जाता है दो महीने का। तो अगर एक लाख यूनिट्स हमने परचेज करे एक साल में, तो एक महीने में कितने, एक लाख डिवाइड बाई ट्वेल्व, दो महीने का क्रेडिट मिल जाता है इंटू टू, और रॉ मटेरियल का प्राइस है ट्वेंटी। तो ये है जो हमें क्रेडिटर्स इससे इतना उधार मिल जाता है और हमारी थोड़ी गाड़ी सरक जाती है, क्योंकि क्रेडिटर से जितना हमारा उधार आ जाएगा वो हमारी Working Capital को फाइनेंस करेगा। नाउ इशू अराइजेस कि सर क्रेडिटर तो डिपेंड करते हैं परचेजेस पे, पर ओरिजिनली आपने कंजम्पशन क्यों लिखा था? तो देखिए रॉ मटेरियल परचेजेस जो होती हैं बेसिकली वो क्या होता है, अगर आप इक्वेशन देखें तो जो भी ओपनिंग स्टॉक होता है रॉ मटेरियल का, उसमें अगर आप जो भी आपकी परचेजेस है, जितनी भी आपने साल भर में परचेजेस करी हैं वो ऐड करते हैं और माइनस करें जितना आपके पास क्लोजिंग स्टॉक है रॉ मटेरियल का, तो इसका मतलब बाकी रॉ मटेरियल आपका साल भर में कंज्यूम हुआ है। यस और नो? भाई सपोज सौ यूनिट्स आपके पास स्टार्टिंग में थी, आपने दस हजार यूनिट्स और खरीदी, ठीक है, और लास्ट में आपके पास 500 यूनिट्स बची हुई हैं, तो इसका मतलब बाकी क्या हो गई, कंज्यूम हो गई। यस और नो? मेन फॉर्मूला ये होता है, consumption is equals to opening stock plus purchases minus closing stock. तो देखो सर परचेजेस कंजम्पशन अलग अलग है, आपने यहाँ दोनों सेम लिख दिए, बता रहा हूँ। हम जितने भी क्वेश्चन करेंगे ना उसमें हमारे पास opening stock of raw material और closing stock of raw material की कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं होगी। Since in our question either information related to opening stock of raw material and closing stock of raw material is not given, या तो ये गिवन ही नहीं होगी, और अगर गिवन होगी तो आप देखेंगे कि दोनों इक्वल है। देयरफॉर इन मोस्टली क्वेश्चंस आपकी जो कंजम्पशन है वही किसके इक्वल होगी, परचेजेस के इक्वल होगी। समझ में आई? आप जितने क्वेश्चन करेंगे उसमें आप ये चीज नोट करेंगे, कोई एक आधा क्वेश्चन आपको कहीं मिल जाए बात अलग है। तो इसीलिए मैंने ये फॉर्मूला भी बता दिया कि मेन होता परचेजेस है, परचेजेस के बेसिस पे ही क्रेडिटर डिसाइड होते हैं, लेकिन वो जनरली कंजम्पशन के इक्वल होते हैं until and unless opening stock of raw material and closing stock of raw material की कुछ अलग से इंफॉर्मेशन आपको गिवन ना हो। समझ में आई बात? और इस लेवल पे भी वो गिवन नहीं होती क्योंकि अभी आपकी ये स्टार्टिंग है एफएम की एकदम, अभी आपको बहुत हाई लेवल पे आगे एफएम पढ़ना भी है। समझ में आई बात? नोट करिए सारा।
चलिए आइए बच्चों, अब एक क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन इसका एग्जाम में आता है और फ्री के 8 से 10 नंबर ही आपके होते हैं। ध्यान से देखिए। On 1st January, the managing director of Noreen Limited wishes to know the amount of working capital that will be required during the year. From the following information, prepare the working capital requirement forecast. आपको बताना है कितनी Working Capital चाहिए होगी। तो आपको पता है कहाँ कहाँ पैसा फंसता है एज वेल एज कहाँ कहाँ से हमें सहायता मिलती है। Production during the previous year was 60,000 unit. पिछले साल की प्रोडक्शन थी 60,000 unit. It is planned that this level of activity would be maintained during the present year. और यही प्रोडक्शन इस साल भी होगी। The expected ratios to the cost of selling price are raw material 60%, direct wages 10%, overhead 20%. तो जो भी आपका सेलिंग प्राइस है उसका 60% रॉ मटेरियल कॉस्ट है, डायरेक्ट वेजेस है 10%, ओवरहेड 20%। जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए सेलिंग प्राइस नीचे क्वेश्चन में गिवन है 5 रुपीज़ पर यूनिट। तो अगर हम रॉ मटेरियल की कॉस्ट निकालते हैं that is 60% of rupees 5, तो this comes out to rupees 3। अगर हम डायरेक्ट वेजेस निकालते हैं the 10% of rupees 5, so this comes out to be 50 paisa. And अगर हम ओवरहेड्स निकालते हैं तो 20% of rupees 5, this comes out to be rupees 1 per unit. ठीक है, ये आपका आता है। और बाकी जो है फिर आपके जो बच जाते हैं 10% वो एक तरह से आपके प्रॉफिट है 50 पैसे का, टोटल हो गया 5। फिर कह रहे हैं raw material are expected to be remain in store for an average of 2 months before issue to production. सीधी सी बात है, रॉ मटेरियल का जो स्टॉक है वो 2 महीने का रखना है। तो देखो एक एक चीज पढ़ते चलेंगे, आगे बढ़ते चलेंगे, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। अगर रॉ मटेरियल आपको 2 महीने का स्टॉक में रखना है, कैसे, क्या फॉर्मूला बताया था, जो भी कंजम्पशन है 60,000, कोई और डेटा तो है नहीं, divided by 12 months into 2 months का आपको रखना है, येस और नो। और रॉ मटेरियल की कॉस्ट कितनी है, 3 रुपये पर यूनिट। तो 60,000 बाई 12 into 2 months into 3 करके आप इसे निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पर raw material 60,000 units 12 months into 2 months 60% of rupees 5 that is rupees 3, 30,000। बहुत सिंपल स्टेटमेंट बनती है, स्टेटमेंट शोइंग Working Capital. पहले करंट असेट्स लिखने हैं, फिर करंट लायबिलिटी, दोनों को आपस में माइनस कर देना है। करंट असेट में सबसे पहले रॉ मटेरियल इन्वेंट्री जो कि आपने वर्किंग नोट 1 में निकाली 30,000, अभी आपने देखा ये हमने निकाल दी यहाँ पर। एक एक चीज़ पढ़ो, आगे बढ़ते जाओ, सब होता जाएगा, कुछ इसमें मुश्किल नहीं है। आपने वीडियो सारी देख ली, कॉन्सेप्ट की खत्म। और उसमें भी एक मैंने जानबूझ के आपको हाईली कंसेप्चुअल वीडियो करवा दी है, बट उस तरह का क्वेश्चन रेयर आता है, मैंने आपको ये भी बताया, कोई भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। Each unit is expected to be in process for 1 month, तो एक तरह से वर्क इन प्रोग्रेस है जो कि 1 मंथ के लिए है। The raw material being fed into pipeline immediately, immediately मतलब बिगिनिंग में ही, येस और नो।
And the labour and overhead cost accrue evenly during the month. तो इसमें आपको बताया था जो भी डब्ल्यू आई पी का पीरियड है, अगर इवनली एक्रू लिखा हुआ है तो जो भी डब्ल्यू आई पी का पीरियड है उसको आप सीधे सीधे दो से डिवाइड कर दीजिए। और डब्ल्यू आई पी में तीन कॉस्ट आती हैं, रॉ मटेरियल, डायरेक्ट वेजेस और ओवरहेड। तो देखिए working note two, work in progress raw material साठ हज़ार units divide by twelve, one month, sixty percent of rupees five कितना हो गया fifteen thousand. Labour sixty thousand divide by twelve, one month. अब इसको डिवाइड बाई टू क्यों किया, क्योंकि लेबर जो है इवनली एक्रू होती है। और टेन परसेंट ऑफ रुपीज़ फाइव लिखिए, या जो यहाँ पे आपको मैंने करके दिखा दिया था सीधे ten percent of rupees point five, एक ही बात है, ठीक है। तो ये आ गया बारह सौ पचास। Same way with the overheads, sixty thousand by twelve into one month, half क्यों किया, क्योंकि इवनली एक्रू है। Twenty percent of rupees five, twenty five hundred, अठारह हज़ार सात सौ पचास। तो यह बेटा आपका आ गया वर्क इन प्रोग्रेस। उम्मीद करता हूँ कोई दिक्कत नहीं है। श्योर, एक बार वीडियो पॉज करके एटलीस्ट आप ये दो वर्किंग नोट और इतना नोट कर लो, फिर आगे आप समझना। चलिए आगे बात करते हैं। Finish goods will stay in the warehouse awaiting dispatch to customer for approximately three months. Finish good का स्टॉक तीन महीने तक रहता है। तो फिनिश गुड जो है, अगर आप बात करें साठ हज़ार units divide by twelve, three months. अब फिनिश गुड जो है वो कॉस्ट पे निकलते हैं, और कॉस्ट में cost of production that is raw material, direct wages, overhead तीनों आती है। तो साठ परसेंट ये है, दस परसेंट ये है, ट्वेंटी परसेंट ये है, तो all together it comes out to be ninety percent, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे नाइन्टी परसेंट ऑफ रुपीज़ फाइव, या सीधे आप साढ़े चार रुपये भी ले सकते हैं, सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड, ठीक है। ये आपका आ गया। इसके बाद अगर आप देखें क्रेडिट अलाउड बाय क्रेडिटर्स, इसको बाद में देखेंगे, लायबिलिटी है। Credit allowed to debtors for three months. अब आपको पता है ये किस पे निकलता है, कॉस्ट ऑफ सेल्स पे, ठीक है। और सेकंड चीज, हमें इसके लिए यूनिट सोल्ड चाहिए होती है, बट क्योंकि क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं है तो हम प्रोडक्शन को ही सेल्स मान लेंगे। समझ में आई बात, हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन सेपरेट सेल्स की नहीं है, तो we are bound to assume that production ही सारी सेल हो गई। तो देखिए जरा, डेटर्स साठ हज़ार units divide by twelve, three months, ninety percent of rupees five. अब देखिए लेना इसे हमें कॉस्ट ऑफ सेल पे होता है, लेकिन जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ही है उसे ही हमें कॉस्ट ऑफ सेल मानना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि कोई सेपरेट इंफॉर्मेशन हमारे पास क्वेश्चन में गिवन नहीं है। तो ये जो नाइन्टी परसेंट है इसी को हमें लेना पड़ेगा, क्योंकि दस परसेंट तो ये प्रॉफिट हो जाता है। ये मैंने लिख भी दिया यहाँ पर, since no separate information is given about cost of sales, therefore it is assume to be equivalent to cost of production, ठीक है। सिमिलरली इसमें आप लिख लेना No information is given about credit sales, therefore we are assuming it equivalent to production. ठीक है, तो देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन, आप देखो क्या है इसमें, कुछ भी नहीं है, सिंपल सी चीज़ है, आपसे वो सारी पूछ रहा है। फिर उसके बाद नीचे उसने बताया कैश इन हैंड बीस हज़ार रुपये, ये आ गया आपका सारा। अब करंट लायबिलिटीज़ की बात करते हैं, तो सबसे पहले बीच में क्रेडिटर्स था, आपने देखा credit allowed by creditors two month for the date of delivery of raw material, तो क्रेडिटर भी सेम वे निकलेंगे, sixty thousand divided by twelve into two. अब रॉ मटेरियल के होते हैं क्रेडिटर, तो सिर्फ रॉ मटेरियल की कॉस्ट लेनी, that is sixty percent of five, तो ये कितना आ गया आपका थर्टी थाउजेंड। तो ये आप यहाँ लिख देंगे। हर किसी का वर्किंग नोट जरूर बनाना है। उसके बाद उसने बोला था wages and overheads are paid on the first of each month for the previous month, मतलब पिछले महीने के अगले महीने के एक तारीख को दिए जाते हैं, मतलब एक महीने का आउटस्टैंडिंग रहता है। तो इसमें भी आपको फायदा मिल गया, साठ हज़ार units divide by twelve into one, और वेजेस का अमाउंट कितना है ten percent of rupees five, तो twenty five hundred. Same way overheads का sixty thousand divide by twelve one month, और वेजेस का ओवरहेड है ट्वेंटी परसेंट, तो twenty percent of rupees five, five thousand. तो ये आपने दोनों यहाँ लिखे, ये आपका करंट लायबिलिटी का अमाउंट, ये करंट असेट का, ये आ गई एस्टिमेटेड Working Capital रिक्वायरमेंट। अब आप एक बात बताओ, अगर ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में दस नंबर का या आठ नंबर का आ रहा है तो ये फ्री के नंबर हैं या नहीं? इसमें आपने कितनी मेहनत करी, कितने पत्थर तोड़े, आपको भी पता है। कुछ भी नहीं है, एकदम सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें हैं जो आपने देखी, कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर लिया, उसके बाद कितने ही कुछ भी आ जाए आप उसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं। फटाफट एक बार सारा का सारा नोट डाउन करिए फास्ट। चलिए अब देखते हैं कैश कॉस्ट कॉन्सेप्ट, ये क्या होता है। देखिए Working Capital निकाल की रिक्वायरमेंट निकालने का और प्रूडेंस बेसिस पे एक कॉन्सेप्ट डेवलप किया गया। देखिए जब आपने बात करी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की, या आपने बात करी कॉस्ट ऑफ सेल्स की, या आपने बात करी ओवरहेड्स की, तो हो सकता है कि उसमें कुछ पार्ट आपने डेप्रिसिएशन का ले लिया हो या कोई ऐसा नॉन कैश एक्सपेंस ले लिया हो। देखिए यहाँ पर जो हम Working Capital निकालते हैं, एक्चुअली मैं आपको हो, बताता हूँ होता क्या। ये Working Capital स्टेटमेंट जैसे आपने इस क्वेश्चन में बनाई, ये जाती है बैंक के पास और बैंक इसको सीए अप्रूव करते हैं जनरली। जब सीए इसे अप्रूव करता है, इस Working Capital रिक्वायरमेंट को देख के बैंक जो है आपको लोन सैंक्शन करते हैं। ये जो प्रैक्टिकल फैक्ट है वो आपको बता रहा हूँ। अब सपोज आपने अपनी इस Working Capital एस्टिमेशन के अंदर यहाँ फिनिश गुड के अंदर ये सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड लिया, इसमें कुछ आपने डेप्रिसिएशन का अमाउंट भी ले लिया सपोज, या आपका जो फिनिश को ये इधर डेटर्स का वैल्यूएशन है इसमें कॉस्ट ऑफ सेल पे किया, उसमें कुछ डेप्रिसिएशन का अमाउंट भी है। मतलब जब आप cost of production, cost of sale या ओवरहेड्स ले रहे थे तो उसमें कोई नॉन कैश एक्सपेंस भी ले रहे हैं, तो वो गलत है, क्योंकि नॉन कैश एक्सपेंस आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है, आपकी रिक्वायरमेंट है जो आपको कैश में चाहिए।
तो कैश कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि आप सारी की सारी cost low except non cash cost like depreciation, उसको आपने इग्नोर करना है। और इससे इफेक्ट पड़ता है तीन चीजों की वैल्यूएशन पे, एक वर्क इन प्रोग्रेस की, एक डेटर्स की और एक फिनिश गुड की। सब कुछ वैसे ही है जितना आपने जैसे पढ़ा है, कुछ अलग नहीं है, सिर्फ कोई नॉन कैश कॉस्ट होगी तो उसे हमें इग्नोर करना है। आप इसे एक बार नोट डाउन करिए, उसके बाद मैं आपके साथ इस पे क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ। चलिए आइए एक क्वेश्चन देखते हैं। The following annual figures related to X Y Z and company sales at two months credit छत्तीस लाख रुपए की सेल्स है। Material consumed, suppliers extend two months credit नौ लाख। इस बार देखो आपको यूनिट्स में नहीं दिया, उसने सारी फिगर ऑलरेडी रुपीस में दे दी कि पूरे साल में छत्तीस लाख की सेल होती है। अब दो मंथ का क्रेडिट है तो आप सीधे सीधे निकाल सकते हैं दो बटा बारह करके। क्वेश्चन और आसान सा लग रहा है। Wages paid one month lag in payment, साल भर में इतनी वेजेस पे हुई और हर समय एक महीने की आउटस्टैंडिंग है। Cash manufacturing expense, expenses are paid one month in arrear नौ लाख साठ हजार। देखिए क्या लिखा है, कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, ये इंपॉर्टेंट चीज है। Administrative expense one month lag in payment, देखिए मैंने आपको बताया था एडमिन को आप नॉन प्रोडक्शन मानेंगे जब तक क्वेश्चन में गिवन हो। सेल्स प्रमोशन एक्सपेंस अलग से गिवन है इसमें, पेड क्वार्टरली इन एडवांस एक बीस। Company sell its product on gross profit of 25%, बहुत अच्छी चीज है। Depreciation is considered as a part of cost of production, जो डेप्रिसिएशन है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में इंक्लूड है। It keep one month stock each of raw material and finish good and cash balance of rupees इतना। एज्यूमिंग 20% सेफ्टी मार्जिन, अब ये क्या होता है आपको बताऊंगा अभी, 20% safety margin. Work out the working capital requirements of the company on cash cost basis. अब क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि कैश कॉस्ट बेसिस पे ही निकालना है। इग्नोर वर्क इन प्रोग्रेस, और सबसे अच्छी चीज जो सबसे टेक्निकल होती है वर्क इन प्रोग्रेस, उसे इग्नोर करना है। तो चलिए आइए हम अपना क्वेश्चन जो है वो शुरू करते हैं। बड़े आराम से एक एक चीज को पहले समझना है और फिर आप क्वेश्चन करना शुरू करेंगे। सबसे पहले क्या होता है, देखो अभी तक आपने इतना पढ़ लिया, रॉ मटेरियल चाहिए होता है। यहाँ देखो गिवन है material consumed, supplier extend two month credit नौ लाख रुपए का। भाई मटेरियल में तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो कॉस्ट पे ही आता है। और उसने बताया it keeps one month stock of each of raw material, one month हमें रॉ मटेरियल का स्टॉक रखना पड़ता है। देखो ये सप्लायर का है, ये तो क्रेडिटर में काम आएगा। तो आप इस इंफॉर्मेशन से जितनी मैंने अभी ब्लू कलर से अंडरलाइन करी है, आप इसके बेसिस पे एक तो रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट निकाल सकते हो अपनी। रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट किस तरीके से निकाल सकते हैं हम, नौ लाख रुपए डिवाइडेड बाय ट्वेल्व मंथ्स और इनटू वन मंथ, बस सिंपली निकल जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है हमारे लिए आई थिंक। और सेम वे हम क्रेडिटर्स के लिए निकाल सकते हैं, कोई क्रेडिटर्स भी मटेरियल पे ही डिपेंड करते हैं, कितना मटेरियल परचेज किया, और मैंने आपको बताया था कंजम्पशन ही परचेज के इक्वल लेते हैं हम, 12 months into 2 months. I think ये दो इन्फॉर्मेशन में कोई दिक्कत नहीं है। और क्योंकि इस बार सीधे इन्फॉर्मेशन रुपीस में गिवन है, यूनिट्स में नहीं है, तो कुछ हमें सेपरेट मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप देखिए 9 lakh divided by 12 into one, seventy five thousand. और सेम वे अभी मैं आपको यहाँ क्रेडिटर्स का भी दिखा दूँ, creditors 9 lakh divide by 12 into 2, 150। इतनी सिंपल प्रेजेंटेशन आप एग्जाम में देके आ सकते हैं, कोई उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। समझ में आ गया यहाँ तक? श्योर। चलिए पहले भी समझिए, उसके बाद करिएगा नोट डाउन। अब रॉ मटेरियल के बाद आप देखो सेकंड चीज हम लेते थे वर्क इन प्रोग्रेस, उसे क्वेश्चन में इग्नोर करना है। तीसरी चीज जो हम लेते थे वो था फिनिश गुड। तो जब बेटा आप फिनिश गुड की बात करते हैं तो फिनिश गुड के अंदर हम क्या क्या लेते हैं, फिनिश गुड किस पे कैलकुलेट किया जाता है? सर आपने जो बताया था कि फिनिश गुड जो है वो कंप्यूट किया जाता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे, यस और नो। उसमें मटेरियल आएगा, लेबर आएगा, ओवरहेड आएगा, बट क्योंकि कैश कॉस्ट बेसिस है तो उसमें अगर कोई डेप्रिसिएशन का पार्ट है तो वो नहीं लेना, कोई दिक्कत नहीं है। आप ध्यान से देखो, मटेरियल आपको गिवन है कितने का यहाँ पे क्वेश्चन में, 9 लाख रुपए का कंज्यूम हो रहा है। लेबर कितने की कंज्यूम हो रही है अगर आप देखो तो 7,20,000 रुपए की। और ओवरहेड अगर आप देखो तो कितने कंज्यूम हो रहे हैं, 9,60,000 के। और ये जो ओवरहेड है कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, साफ लिखा है कैश वाले एक्सपेंसेस आर पेड, ये बात की बात है, कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, आप समझ रहे हैं। अगर ये होते एग्जाम में क्वेश्चन टेक्निकल करना है तो वो क्या करेगा, वो आपको मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस दे देगा, कैश वर्ड नहीं लिखा होगा, आप समझना इस चीज को, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस दे देगा। तो अगर एग्जाम में मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस दे देता है तो इसका मतलब इसमें डेप्रिसिएशन इंक्लूडेड है। तो उस केस में अगर आप कैश कॉस्ट बेसिस पे निकाल रहे हैं तो आपको डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, समझ में आई बात। बट क्योंकि क्वेश्चन में लिख दिया कि कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस है, मतलब ये जो अमाउंट आपको वो 960 दे रहा है ये है ही कैश का, इसमें डेप्रिसिएशन नहीं है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। या क्वेश्चन ऐसा होता जिसमें कैश कॉस्ट बेसिस नहीं लिखा होता, कैश कॉस्ट बेसिस नहीं लिखा होता, तो फिर कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस में आप डेप्रिसिएशन ऐड करते, क्योंकि बाय डिफॉल्ट आपको कैश कॉस्ट बेसिस पे नहीं करना होता, नॉर्मल मेथड से करना होता है जो आपने मेरे साथ पहले सीखा है। दोनों सिचुएशन समझ में आ गई आपको पक्का? श्योर। ये दो नोट मैंने आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पर लिख दिए हैं, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए कभी भी आप ये समझ लीजिए, आप 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, 1000 क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, वो छोटे लेवल पे अच्छा लगता है जब आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में होते हैं। जब आप इस लेवल पे होते हैं ना, आपको एक कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करनी होती है और वंस आपकी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग हो गई, फिर आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आ जाए कोई आपको फर्क नहीं पड़ता। कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तभी बात बनेगी। देखिए, एक तो आपके पास इतना वक्त नहीं होता, इतना टाइम नहीं होता, and now your maturity level is on the next level. Now you are not a junior student, now you are in the senior category, and you are what you are studying right now is the most technical part of the commerce. So here what is expected from you is the reasoning that you should be able to understand what is the reason behind whatever you are studying. And if you are able to understand it, then you need not to practice so many questions. If you are practicing only 2 to 3 questions on that, that will also be sufficient for you. So please note down this first and second point. So now in this case finished good हम निकालेंगे, तीन कॉस्ट लेनी है, 9 लाख, 7 लाख 20 हज़ार और 9 लाख 60 हज़ार। तो अगर आप तीनों को सम करते हैं तो ये 25,80,000 आता है, divide by 12 into 1 month, this will be 215। ठीक है, नाउ तो ये तो आपकी आ गई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब जब हम बात करेंगे नेक्स्ट, तो हमें क्या लेने हैं, रिसीवेबल्स, यस और नो, डेटर्स। तो जो डेटर्स हैं वो निकलते हैं हमारा cost of production as well as उसमें हम जो आपके दूसरे एक्सपेंसेस हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था एडमिन एक्सपेंसेस हो गए या सेल्स प्रमोशन हो गए, वो सब भी हम इसमें लेते हैं, क्योंकि डेटर्स जो हैं वो हमारे किस पे निकलते हैं, कॉस्ट ऑफ सेल्स पे। यस और नो, श्योर। तो देखिए अब यहाँ पर ये जो तीन कॉस्ट थी, 9 लाख 7 20 और 9 लाख 60, ये तो थी आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब इस बार आपको एडमिन भी गिवन है as well as sales promotion भी गिवन है, यस और नो। तो अगर आप इन पांचों कॉस्ट को ऐड करते हैं तो आपकी आएगी क्या, कॉस्ट ऑफ सेल्स। पिछले क्वेश्चन के अंदर कुछ एडमिन सेल्स प्रमोशन एक्सपेंस नहीं गिवन थे, इसलिए वहां हमने एजम्पशन ली थी कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ही कॉस्ट ऑफ सेल है, लेकिन यहाँ गिवन है तो हमें वैसे करना पड़ेगा। तो आप जब इन पांचों को ऐड करते हैं तो ये आपका आएगा, आप देखेंगे 29,40,000, 29,40,000 divide by 12 into 2, this comes out to be 4,90,000। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसके बाद कैश बैलेंस मेंटेन करना है उनको 1 लाख रुपए का, तो वो आपने मेंटेन कर लिया, ठीक है, कैश बैलेंस। अब इसमें आप पहले प्लीज़ यहाँ तक पूरा का पूरा नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि अब मेरे को ये हटाना पड़ेगा आपको आगे की बातें समझाने के लिए। प्लीज़ फटाफट यहाँ तक सारा नोट डाउन कर लीजिए फास्ट। चलिए, अब क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ है sales promotion expenses paid quarterly in advance, मतलब ये जो हैं आपके प्रीपेड एक्सपेंस, ठीक है। तो 1,20,000 divided by 12 into 3, this comes out to be 30,000, 9,10,000, ठीक है।
अब इसके बाद अगर आप लायबिलिटी साइड पर आते हैं तो इसमें क्रेडिटर्स वाला पार्ट मैं आपको ऑलरेडी अच्छे से बता चुका हूं, ठीक है। अब देखिए सबके आगे लिखा ही हुआ है wages paid 1 month lag in payment, तो सीधा 7,20,000 डिवाइडेड बाय 12 इंटू 1। आप मेरे से अच्छे मास्टर हो चुके हैं, आपको पता है इसमें। Cash manufacturing expense, expenses are paid 1 month in arrear, तो अगेन 9,60,000 डिवाइडेड बाय 12 इंटू 1। देखिए once the concept is clear nothing is there. Administrative expense 1 month lag in payment 2,40,000, so again 240 divide by 12 into 1, ठीक है। तो इसका टोटल किया 310 आया, यहाँ पर आपका था 910, ठीक है। तो ये आपका आ गया कितना, 6 लाख। अब देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ था assuming a 20% safety margin, what is this? 20% safety margin रखना है, मतलब जो भी आपकी Working Capital रिक्वायरमेंट आएगी उसमें 20% आप ऐड ऑन कर दीजिएगा। तो सेफ्टी मार्जिन 20% ऐड कर दिया आपने, तो ये आ गया टोटल Working Capital रिक्वायरमेंट। समझ में आई बात? श्योर। यहाँ वर्किंग नोट में cost of production, cost of sales जो है आपको निकाल के दिखाया हुआ है, आप देख सकते हैं। क्लियर? श्योर। चलिए अब सपोज इसी क्वेश्चन के अंदर, वैसे तो हमें कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस सीधे सीधे गिवन थे, क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, लेकिन एक छोटा सा पॉइंट है। अगर इसी क्वेश्चन में ये मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस होते तो फिर हम डेप्रिसिएशन कैसे निकालते, क्योंकि रेट तो आपको गिवन है ही नहीं। तो बहुत सिंपल है, देखिए कुछ नहीं है, सेल्स आपको पता है। अब सेल्स आपको पता है और उसने आपको यहाँ पर बता दिया कि ग्रॉस प्रॉफिट है 25%, तो उसमें से आप 25% माइनस करेंगे। तो जब आप ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर देंगे सेल्स में से, तो ये आपका आ जाता है क्या, cost of production including of depreciation 27 lakh rupees. और आपकी जो कैश कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कितनी है, 25,80,000 रुपए है, यस और नो। तो ये आ जाता है आपका डेप्रिसिएशन। अब कुछ बच्चे मेरे से यहाँ पे आर्ग्यू कर सकते हैं कि सर जब सेल्स में से प्रॉफिट माइनस करते हैं तो it should be the cost of sales, तो यहाँ पर why it is coming down to be the cost of production. You have the full right to argue, but if you can see the question specifies the gross profit. You are getting my point. If the word gross profit is given and after deducting the same from the sales, you will get the cost of production. However, if it is net profit, sales minus net profit, or in FM he may use the exact word operating profit. ठीक है, तो उसको अगर आप माइनस करते हैं तो that it will be cost of sales. तो क्वेश्चन में क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट वर्ड गिवन है इसीलिए वो आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रहा है, ना कि कॉस्ट ऑफ सेल। हाँ, यही ऑपरेटिंग प्रॉफिट वर्ड होता है या नेट प्रॉफिट, तो फिर मैं उसे कॉस्ट ऑफ सेल ही लेता। समझ में आई बात? तो एक अच्छा क्वेश्चन, इसे अच्छे से प्रैक्टिस करिए।
इससे आपके जो भी बैलेंस ऑफ द डाउट्स थे वो भी अब सारे क्लियर हो जाते हैं। अब मैं आपको एडवाइस दूंगा, यहाँ तक आप एक बार पूरा का पूरा सारा अच्छे से रिवाइज कर लीजिए और एटलीस्ट 4 टू 5 आवर्स के गैप के बाद ये दोनों क्वेश्चन एक बार दोबारा से आपने अपने हाथ से करने। देखिए, आप इंस्ट्रक्शन फॉलो करेंगे तो ही आगे बढ़ पाएंगे। अभी आपने यहाँ तक पूरा कर लिया, अब सारा रिवाइज कर लेना है और शांत बैठ जाओ, कुछ और पढ़ लो या समथिंग लाइक दैट, और टेक अ ब्रेक। ब्रेक नहीं मतलब 4 टू 5 आवर्स के बाद आपको ये दो क्वेश्चन बिना रिवाइज करे हुए दोबारा करने हैं। अगर आप कर पाए तो आपके सारे कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो चुके हैं, नहीं तो आपको कुछ ना कुछ रिवीजन की कहीं ना कहीं ज़रूरत है। चलिए, Working Capital मैनेजमेंट में अब हम बात करने जा रहे हैं रिसीवेबल्स की। देखिए, इस पर्टिकुलर टॉपिक में हमें पढ़ना क्या है, हम इसमें दो टाइप की चीजें पढ़ेंगे। The first is evaluation of credit policy. What exactly is this? इसमें हम ये देखेंगे कि अगर हम अपनी क्रेडिट पॉलिसी को लिबरल करते हैं, लिबरल करते हैं इसका मतलब सपोज हम अपने कस्टमर को अभी 30 दिन का उधार दे रहे हैं, वो 30 डेज में हमें पेमेंट करते हैं। अगर हम इसको बढ़ाते हैं, 45 डेज करते हैं या 60 डेज करते हैं या 75 डेज करते हैं, तो उससे हमें क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, और नेट क्रक्स में अगर मैं बात करूं तो हमें उससे नेट बेनिफिट होने वाला है या नेट लॉस होने वाला है। एग्जाम्पल के तौर पे ध्यान से देखिए। In this organisation wishes to expand credit policy to increase the sales, क्योंकि देखिए जब आप उधार देते हैं तो लोग आपसे ज़्यादा माल लेते हैं। आप 30 दिन की जगह 60 दिन का उधार देंगे तो ऑब्वियसली आपकी सेल्स तो बढ़ेगी, but due to increase in credit policy the risk of bad debt rises. अगर आप अपनी क्रेडिट पॉलिसी को ज़्यादा लिबरल करते हैं तो बैड डेट के चांसेस बढ़ जाते हैं। सेकंड, आपका जो फंड है वो फंसा रहता है, जिससे opportunity cost of fund rises. What is this opportunity cost of fund rises? समझिए इसे ध्यान से। सपोज आपने किसी डेटर को 1 लाख रुपए का उधार दिया, ठीक है, और उसमें बच्चे आपकी जो कॉस्ट ऑफ सेल्स थी वो थी सपोज 80,000 रुपए, ठीक है। अभी क्या था, आप 30 दिन का उधार देते थे, suppose market rate of interest जो है वो 12% है, तो आप जो है 80,000 रुपये आपका फंसा, उस पर 12% फॉर 1 मंथ या आप कहें 30 डेज आपका वो पैसा फंसता था, ठीक है। तो मोटा मोटा जो आपको उसकी कॉस्ट आती थी, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, वो आती थी सिर्फ 800 रुपये। मतलब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या है यहाँ पे कि वो जो पैसा आपने फंसाया उस पे जो आप ब्याज कमा सकते थे पर आपने नहीं कमा पाए क्योंकि वो पैसा ब्लॉक रहा, तो वो 800 रुपये थी। लेकिन अगर आप इसको 60 डेज करते हैं तो उस केस के अंदर ये 80,000 रुपये 60 डेज के लिए ब्लॉक हो गए, पेमेंट अब 60 डेज में आएगी, तो उस पर आप कितना ब्याज लूज कर रहे हैं? अगर मोटा मोटा हम देखें तो उस पर अब आप 1600 रुपये का इंटरेस्ट जो है वो लूज कर रहे हैं, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ फंड जो है वो बढ़ गई। यस और नो? हाँ, लेकिन एक बेनिफिट भी है कि आपकी जो सेल्स है वो बढ़ जाती है और सेल्स बढ़ती है तो आपके प्रॉफिट बढ़ जाते हैं। तो वी हैव टू कंपेयर कि जो हम लिबरल क्रेडिट पॉलिसी ऑप्ट करते हैं तो जो उससे इंक्रीज इन सेल हुआ, उससे जो प्रॉफिट बढ़े, अगर वो कंपनसेटरी है बैड डेट और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के, तो तो हम लिबरल क्रेडिट पॉलिसी की तरफ जाएंगे, अदरवाइज हम नहीं जाएंगे। यस और नो? अब फटाफट पहले जो है यहाँ तक सारा नोट डाउन करिए फास्ट। टॉपिक का नाम लिख लीजिएगा इवेल्युएशन ऑफ क्रेडिट पॉलिसी। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं। एग्जाम में जो हमारे पास क्वेश्चन आएगा उसमें increase in bad debt risk कितना होगा वो हमें स्ट्रेट फॉरवर्ड गिवन होगा। जैसा मैंने आपको यहाँ बताया कि अगर आप इंक्रीज इन क्रेडिट पॉलिसी करते हैं, लिबरल करते हैं, तो बैड डेट बढ़ने के चांसेस हैं। तो क्वेश्चन में बताएगा opportunity cost of fund rises. अब कितनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इंक्रीज होगी ये क्वेश्चन में हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी, और कैसे कैलकुलेट होगी बहुत सिंपल है। देखिए सबसे पहले आप निकालेंगे कॉस्ट ऑफ सेल्स। अब सेल्स पे क्यों निकालते हैं ये बात आपको बहुत अच्छे से पता है। उसके बाद आप निकालेंगे कि आपकी उसमें कितनी Working Capital ब्लॉक होती है, जो कि मैंने आपको यहाँ बताया अभी पीछे एग्जांपल में कि सपोज हमारी जो कॉस्ट ऑफ सेल थी अगर वो 8 लाख थी और आप 30 दिन का क्रेडिट देते हैं, चलिए एग्जांपल यहाँ देखते हैं, कॉस्ट ऑफ सेल है सपोज 6 लाख, कलेक्शन पीरियड है 60 डेज और आपका जो रेट ऑफ रिटर्न है वो 20% है, तो आपको Working Capital ब्लॉक कैसे निकालनी है? सिंपल, जो भी आपकी कॉस्ट ऑफ सेल है उसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए अपने कलेक्शन पीरियड से, विच इज 60 डिवाइडेड बाय 360, तो आपकी मोटा मोटा Working Capital कितनी ब्लॉक हो रही है वो आपको पता लग जाएगा। ये आपकी हो रही है मोटी मोटी 1 लाख रुपीस ब्लॉक, ठीक है। और फिर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालनी है तो जो भी आपका स्टेप 2 है उसमें आप rate of required return that is 20% से उसे इंटू कर दीजिए। या अगर मैं अभी जो आपको सिंपल वर्ड्स में पीछे बताया था उसी हिसाब से देखूं तो जो कॉस्ट ऑफ सेल है into sixty by three sixty into twenty by hundred, ठीक है। इस तरीके से आप इसे सिंपली जो है वो निकाल सकते हैं, तो ये आपका वही आएगा। क्लियर? तो बैड डेट रिस्क गिवन होगा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कैसे निकालनी है, तीन स्टेप सिंपल से, cost of sale, working capital कितनी ब्लॉक हो रही है, और स्टेप 3 अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को step 2 multiply by required rate of return, या सीधे ऐसे आप निकाल के दिखा दीजिए। फटाफट इसको नोट करिए फास्ट।
आइए सारी की सारी चीजें एक सिंपल क्वेश्चन से समझते हैं। A trader whose current sales are in the region of rupees six lakh per annum and an average collection period of thirty days, उसके छह लाख रुपए की सेल्स हैं साल की और एवरेज कलेक्शन है तीस दिन का, wants to pursue more liberal policy to improve sales. A study made by management consultant reveals the following information. अगर हम ए क्रेडिट पॉलिसी पे जाते हैं, मतलब कलेक्शन पीरियड दस दिन इंक्रीज कर देते हैं, मतलब अभी प्रेजेंट में थर्टी है, हम थर्टी से बढ़ा के उसे फोर्टी डेज कर देते हैं, तो हमारी सेल तीस हजार रुपये बढ़ जाएगी। प्रेजेंट डिफॉल्ट एंटिसिपेटेड 1.5% और जो हमारा डिफॉल्ट रेट है वो डेढ़ परसेंट होगा उस केस के अंदर, मतलब डेढ़ परसेंट बैड डेट होंगे। क्रेडिट पॉलिसी बी में अगर हम 20 डेज इंक्रीज करते हैं कलेक्शन पीरियड, मतलब 30 के 50 दिन कर देते हैं, तो इंक्रीज इन सेल्स हो जाएगी 48,000 से, बैड डेट्स जो है वो 2% होने के चांसेस हैं। सेम वे अगर 30 डेज इंक्रीज करते हैं, मतलब 30 दिन से उसे 60 दिन पे लेके आते हैं, तो सेल हमारी 75,000 से बढ़ जाएगी और बैड डेट जो है वो 3% तक हो जाएगा। 45 डेज अगर हम बढ़ाते हैं, मतलब 30 दिन से 45 डेज और इंक्रीज ऐड करिए तो 75 डेज अगर हम करते हैं तो 90,000 की सेल बढ़ जाएगी, लेकिन बैड डेट रिस्क 4% हो जाएगा। सेलिंग प्राइस है तीन रुपये per unit, average cost per unit है दो रुपये पच्चीस पैसे और वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट जो है वो दो रुपये। करंट बैड डेट 1% है, required rate of additional investment 20% है, assume 360 days in a year, which of the above policy would you recommend for adoption? तो देखिए बहुत सिंपल सी चीज़ है, कुछ भी इसमें टेक्निकल नहीं है। आप सबसे पहले एक चीज़ समझिए, अभी छह लाख रुपए की सेल कर रहे हैं और सेलिंग प्राइस है तीन रुपए, तो छह लाख रुपए की सेल और तीन रुपए पर यूनिट अगर प्राइस है तो आप कितनी यूनिट्स बेच रहे हैं साल में? दो lakh units. Total variable cost की अगर इसमें मैं बात करूं तो दो रुपए पर यूनिट से आपकी वेरिएबल कॉस्ट है, तो दो लाख रुपए मल्टीप्लाई बाय रुपीज टू, चार लाख रुपए आपकी वेरिएबल कॉस्ट है और दो रुपये पच्चीस पैसे आपकी एवरेज कॉस्ट है, तो दो लाख मल्टीप्लाई बाय दो रुपये पच्चीस पैसे comes out to be four lakh fifty thousand. ये आपकी टोटल कॉस्ट आ जाती है। अब साढ़े चार लाख रुपए टोटल कॉस्ट है, जिसमें दो रुपये पर यूनिट आपकी वेरिएबल कॉस्ट है, तो देखिए पचास हजार रुपये जो है आपकी फिक्स कॉस्ट आ जाती है। अब देखिए इतने आप मेच्योर हो चुके हैं, लास्ट सब्जेक्ट आपका चल रहा है इंटर का, तो ये सब चीज़ें अब आपके लिए बाएं हाथ का खेल है। देखिए यहाँ पर fix cost, number of unit sold, total variable cost, total cost, total fix cost आपकी कितनी आ गई फिफ्टी थाउजेंड। ये क्लियर है आपको? श्योर।
अब इसके बाद आपको पता है फिक्स कॉस्ट हर लेवल पे क्या रहती है, हमारी सेम रहती है। अब हमें ये चार क्रेडिट पॉलिसी जो है एनालाइज करनी है। तो देखिए बड़ा सिंपल सा वे आउट है, स्टेटमेंट शोइंग प्रपोजल एनालिसिस। अभी सिर्फ आप देखिए, करना खुद है बाद में। पर्टिकुलर्स, प्रेजेंट पॉलिसी क्या है 30 डेज की। प्रपोजल ए पे जाते हैं तो हमारा क्रेडिट पीरियड 10 डेज इंक्रीज होगा, मतलब 30 दिन से हमें बढ़ा के उसे 40 दिन कर देना है। यस और नो। इसके बाद अगर हम प्रपोजल बी पर जाते हैं तो इंक्रीज इन कलेक्शन पीरियड कितना है 20 डेज, तो 30 से कितना हो जाएगा वो 50 दिन। सेम वे यहाँ 30 डेज इंक्रीज हो रहा है तो 30 और 30 कितना हो जाएगा 60 दिन, 60 डेज। और अगर यहाँ 45 डेज इंक्रीज हो रहा है तो 30 और 45 कितना हो जाएगा 75 डेज। ठीक है। अब सेल एट प्रेजेंट बच्चे कितनी है 6 लाख, यहाँ सेल बढ़ेगी 30,000 तो यहाँ कितनी हो जाएगी 6,30,000। अगर आप बी वाला लेते हैं तो सेल आपकी 48,000 बढ़ेगी तो 6,48,000 हो जाएगा। आप देखिए हर क्वेश्चन एक अलग है, मतलब आप समझिए ये एक क्वेश्चन है, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये तीसरा क्वेश्चन है, ये चार, ये 4 इन 1 क्वेश्चन है, इसलिए मैंने सबसे पहले आपको यही करवाया। 75,000 बढ़ाते हैं तो 6,75,000 हो जाएगा। और अगर आप प्रपोजल 4 के लिए जाते हैं डी के लिए तो 90,000 मतलब आपकी सेल 690 हो जाएगी। यस और नो, श्योर। अब हमें ये देखना है कि हर केस में हमारी वेरिएबल कॉस्ट कितनी होगी। तो देखिए फिक्स कॉस्ट तो हमें पता है सेम रहेगी हर लेवल पे 50,000, उसमें तो हमें कोई डाउट ही नहीं है किसी प्रकार का। यस और नो, है कोई डाउट? किसी प्रकार का आपको कोई डाउट उसके अंदर नहीं है। वेरिएबल कॉस्ट के लिए देखिए बहुत सिंपल है, 6 लाख रुपए सेल थी, सेल प्राइस आपका 3 रुपए है, कोई सेल प्राइस तो कम होगा नहीं, उसने कुछ ऐसा बोला तो है नहीं। तो आपने जब 6 लाख को 3 से डिवाइड किया तो 2 लाख यूनिट्स आ गई थी, और आपने उसे इंटू 2 किया तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट आ गई 4 लाख। सेम वे प्रपोजल ए में आपकी सेल हो जाएगी 6,30,000, तो अगर यूनिट्स में निकालना है तो 6,30,000 डिवाइडेड बाय 3, ये आपकी यूनिट्स आ जाएंगे और इंटू 2 कर देंगे तो आपका वेरिएबल कॉस्ट आ गया 4,20,000। सेम वे 648 को अगर आप 3 से डिवाइड कर देंगे तो आपका आ जाएगा कितनी यूनिट्स बिकी, और मल्टीप्लाई बाय 2 कर देंगे तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगी। Same 675 by 3 into 2, 690 by 3 into 2। समझ में आई बात? तो ये आपने निकाल लिया कि हर लेवल पे वेरिएबल कॉस्ट कितनी होगी। ये जब आप कर रहे हैं 6 लाख बाय 3 या 6 लाख थर्टी बाय 3, इससे आपका क्या निकल रहा है यूनिट्स, और पर यूनिट वेरिएबल कॉस्ट आपको पता है कि 2 रुपये है, तो उसको आपने हर केस में 2 से मल्टीप्लाई कर दिया ताकि आपकी टोटल वेरिएबल कॉस्ट आ जाए। समझ में आई बात? तो ये आपका यहाँ पर बैलेंस आ जाता है 150, 160, 166, 175, 180। यहाँ तक आपको बेटा किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत सिंपल तरीके से हम कर रहे हैं, सिर्फ यही प्रेजेंटेशन फॉलो करनी है, कोई और देखोगे खामखा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, आपके दिमाग में टेंशन हो जाएगी।
एट प्रेजेंट जो बैड डेट है हमारा वन परसेंट है, तो देखिए छः लाख रुपए की सेल है, वन परसेंट बैड डेट है तो सिक्स थाउजेंड हो गया, वन फोर्टी फोर। यहाँ आपका बैड डेट जो है वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो अगर आप देखें छः लाख तीस हजार का वन पॉइंट फाइव परसेंट आप करेंगे तो आप देखेंगे कि ये आपका नाइन फोर फाइव जीरो आ रहा है। फिर आप देखेंगे बी सिचुएशन में टू परसेंट हो जाएगा, मतलब सिक्स लाख फोर्टी एट थाउजेंड का अगर आप टू परसेंट करते हैं तो it will be one two nine six zero, ठीक है। उसके बाद थ्री परसेंट, तो सिक्स सेवेंटी फाइव का अगर आप थ्री परसेंट करते हैं तो it will be twenty two fifty. और सेम वे नेक्स्ट केस में इट्स फोर परसेंट, तो अगर आप सिक्स लाख नाइन्टी थाउजेंड का फोर परसेंट करते हैं तो it comes down to be comes out to be twenty seven thousand six hundred, ठीक है। तो ये आपके एक्सपेक्टेड प्रॉफिट्स इनको माइनस करके आपका आ गया। यहाँ तक तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, बड़े आराम से रिलैक्स होके आप यहाँ तक क्वेश्चन कर सकते हैं। और एग्जाम में आपको पता है सिर्फ आप यहाँ तक भी कराए और ये क्वेश्चन आपका नाना करते भी मान के चलिए सात से आठ नंबर का होगा, तो आप यहाँ तक भी आराम से पांच नंबर अपने सिक्योर कर चुके हैं। अब हमने देखा था कि there are two things, one is increase in bad debt risk, second is opportunity cost. ये तो हम निकाल चुके, गिवन था क्वेश्चन में। और इंक्रीज इन सेल्स वो भी हम सारा देख चुके कैसे क्या होगा। अब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हमें निकालनी है, तो इट्स वेरी सिंपल, कुछ भी इसमें टेक्निकल नहीं है, बड़े आराम से रिलैक्स होकर आप समझिए, बड़े आराम से समझ रहे हैं। देखो अभी आपकी क्रेडिट पॉलिसी कितनी है, थर्टी डेज की है, यस और नो। देखिए प्रेजेंट पॉलिसी आपकी कॉस्ट ऑफ सेल कितनी है, चार लाख रुपए वेरिएबल कॉस्ट, पचास हजार रुपए फिक्स कॉस्ट, तो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो four lakh fifty thousand into thirty by three sixty, ठीक है, into divide by three sixty into thirty, क्योंकि अभी आप तीस दिन का क्रेडिट दे रहे हैं और आपका रिक्वायर्ड रिटर्न है बीस परसेंट, तो ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड। ये मैं आपको सिखा चुका हूँ अभी पहले, बहुत सिंपल है। जो भी आपकी कॉस्ट ऑफ सेल है उसको आप अपने कलेक्शन पीरियड से इंटू कर दीजिए। अब ये थ्री सिक्सटी थर्टी के नीचे ले लो या आप इसके नीचे ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे कंफ्यूज मत होना, आप इससे भी कंफ्यूज हो जाते हो खामखा। मैं इसे ऐसे लिखूं या ऐसे लिखूं कोई फर्क पड़ता है बताओ। तो thirty by three sixty into twenty percent. Next case में अगर आप देखें पॉलिसी में तो यहाँ चार लाख बीस हजार और पचास हजार कितना हो गया, चार लाख सत्तर हजार। तो चार लाख सत्तर हजार forty days divided by three sixty, ठीक है, और इंटू ट्वेंटी परसेंट, तो ये इसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आ गई। सेम वे यहाँ पर फोर लाख थर्टी टू थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड कितना हो गया, four lakh eighty two thousand divided by three sixty into fifty, उसका ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। फिर five lakh divided by three sixty into sixty, अब ये फाइव लाख आपको बताने की जरूरत नहीं है, इट्स फोर फिफ्टी बाई फिफ्टी और यहाँ सिक्सटी डेज का है तो सिक्सटी बाई थ्री सिक्सटी ले रहे हैं, उसका ट्वेंटी परसेंट। और similarly for last case it will be two one two five zero. तो सारी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपके पास आ गई, यस और नो।
ये चीज़ हम ऑलरेडी सीख चुके हैं, वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आपने यहाँ लिख दी। तो आपके पास नेट बेनिफिट आ गए कि किस सिचुएशन में आपके नेट बेनिफिट क्या है, ठीक है। अब आप देखिए सबसे ज़्यादा नेट बेनिफिट कहाँ है आपको, प्रपोजल ए के अंदर। तो we will advise to the management to go with the proposal A as the net benefits are higher. Yes और नो? श्योर। तो इसमें क्वेश्चन में क्या था, which of the above policy would you recommend for adoption. तो आप लिख लीजिएगा इसमें the proposal A should be accepted because its profits, its net benefits are higher as compared to other proposals. तो आप बताओ ये 8 नंबर का क्वेश्चन क्या इसमें मुश्किल है? कॉम्प्लिकेटेड बनाओगे तो मुश्किल है, सिंप्लीफाई वे में करोगे तो कुछ भी इसके अंदर नहीं है, ये फ्री के आपके मार्क्स हैं। समझ में आई बात? फटाफट इस क्वेश्चन को अब आपने खुद अपने आप करना और जहां फंसेंगे सर वहीं पे आप देखेंगे सॉल्यूशन से क्रॉस चेक करेंगे। समझ में आया? आइए बच्चों एक और क्वेश्चन देखते हैं। X Y Z corporation is considering relaxing its present credit policy and is in process of evaluating two proposed policies. वो अपनी क्रेडिट पॉलिसी को सिंप्लीफाई करना चाहते हैं और दो पॉलिसीज उनके सामने हैं अभी। Currently the firm has annual credit sales of 50 lakh and account receivable turnover ratio is 4 times a year. और जो उनका अकाउंट रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो है, that is the debtors turnover ratio, वो 4 टाइम्स है, कोई दिक्कत नहीं। Current level of loss due to bad debt is this. The firm is required to give a return of 25% on investment. Required rate of return 25% है। The company's variable cost are 70% of the selling price. Variable cost है सेलिंग प्राइस का 70%। Given the following information which is the better option? Present policy, credit sale, debtor turnover ratio, bad debt losses. Policy option 1 60 lakh की सेल हो जाएगी, डेटर टर्नओवर रेशियो कम हो जाएगा, बैड डेट लॉसेस। देखिए आप रेशियो करके आ रहे हैं मेरे साथ, आपको ये पता होना चाहिए कि अगर डेटर टर्नओवर रेशियो कम हो रही है इसका मतलब आपका जो एवरेज कलेक्शन पीरियड है वो कहीं ना कहीं कम हो रहा है, क्योंकि जो आपका कलेक्शन पीरियड है वो आप कैसे निकालते हैं अगर आपको याद हो तो बच्चे, कलेक्शन पीरियड हम निकालते हैं 360 days divided by debtor turnover ratio, याद आ रहा है आपको? तो 360 डिवाइडेड बाय 4 अगर है तो पहले आपका 90 डेज का कलेक्शन पीरियड था, अब आप प्रपोज्ड पॉलिसी में 360 बाय 3 मतलब आप 120 डेज पे जा रहे हैं, और अगले वाले में तो आपने हद ही कर दी 2.4, मतलब समझ रहे हैं 2.4 का मतलब हो गया कि आप 150 डेज का क्रेडिट देंगे, ठीक है। तो बैड डेट आपको उसने बता ही दिया, सेल्स बताई दी, सब कुछ तो उसने क्वेश्चन में इतना क्लियर बता ही दिया है, वेरिएबल कॉस्ट भी बता दी है, ठीक है। तो चलो करते हैं फिर, क्या दिक्कत है। क्रेडिट सेल्स आप देखिए पहले, फिर करना खुद ही है। वेरिएबल कॉस्ट इज 70%, तो 50 लाख का 70% 35 लाख, यहाँ 70% 42 लाख, यहाँ 70% 10। यस और नो। बैड डेट्स आपको गिवन ही है, फिक्स कॉस्ट के बारे में कुछ भी क्वेश्चन में नहीं गया हुआ, तो हम क्यों खामा खा पंगे लें। ये बैड डेट्स हमने ले ली, ठीक है। ये आ गया एक्सपेक्टेड प्रॉफिट। इसके बाद अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हमें निकालनी है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो बड़ी सिंपल सी है भाई, वेरिएबल कॉस्ट आपकी सिर्फ देखिए 35 लाख है, 90 डेज का आप क्रेडिट दे रहे हैं और आपका जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो 25% है। यस और नो। तो ये 218750 आ गया। देखिए पहले में हमें वेरिएबल फिक्स दोनों लेना पड़ा था क्योंकि गिवन था, क्वेश्चन में नहीं गिवन तो फिर कॉस्ट ऑफ सेल वेरिएबल ही मानेंगे, हाँ या ना। नेक्स्ट उसमें अपॉर्चुनिटी कॉस्ट निकालनी है 42 लाख। ये सब आपको वर्किंग नोट में दिखाना है, जस्ट अभी मैं आपको समझा रहा हूँ। 120/360, उसका 25/100, ठीक है। तो ये आपका आएगा 3,50,000। आप इसे कंप्यूट कर लीजिए। चलो मैं भी कर लेता हूँ, कहीं पता लगे मैं ही गलत हो जाऊँ। हाँ यही आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका 4725, तो ये आपका 150/360 इंटू 25/100 आप करेंगे, तो मैं चीटिंग करके लिख रहा हूँ 492188। देखिए तो ये नेट बेनिफिट आ गए। तो अब आप बताओ हाईएस्ट प्रॉफिट्स कहाँ है, यहाँ है, तो आपको ये वाली पॉलिसी जो है वो एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए। तो देखिए कुछ नहीं है, ये तो खेल तमाशा है इसके अंदर। बताओ मैं सच बताऊं, एक बनिया, और हमारे तो चांदनी चौक है दिल्ली के अंदर, वहाँ बनिए बैठ के सुबह से लेकर शाम तक ये हिसाब लगाते हैं। जो आप ये सीख रहे हो ना, ये कुछ भी नई चीज़ नहीं है। एक आम बिजनेसमैन उंगलियों पे लगाते हैं इनका हिसाब किताब, जो आप कॉपी पेन पे कर रहे हो। आप घर पे मम्मी पापा से पूछना, पापा से पूछना, पेरेंट या कोई भी जो बिजनेसमैन है जो 20-25 साल से बिजनेस कर रहे हैं, वो बैठे बैठे उंगलियों पे हिसाब लगाते हैं, कोई आप नई बड़ाई नहीं कर रहे। चलिए बेटा फटाफट इस क्वेश्चन को अपने आप करिएगा फास्ट। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। Mosaic limited has current sales of 15 lakhs per year, cost of sale is 75% of sale. इससे अच्छा क्या चाहिए आपको बताऊं। Bad debts are 1% of sale, अरे वाह। Cost of sale comprises 80% of variable cost and 20% of fixed cost. तो यहां पर देखिए, अगर आप माने कि सेल्स 100 है तो कॉस्ट ऑफ सेल 75% ऑफ 175 है और उसमें 80% वेरिएबल है, मतलब इस 75 का 80% कितना हो गया 60, this is the variable cost. तो अगर 75 टोटल कॉस्ट है उसमें 60 वेरिएबल है तो फिक्स कॉस्ट कितनी होगी 15, यस और नो। तो इन शॉर्ट अगर देखा जाए 100 रुपए की सेल में 60 रुपए वेरिएबल कॉस्ट है, 15 रुपए फिक्स कॉस्ट है, मतलब variable cost is 60% of sale and fix cost is 15% of sale, हाँ या ना।
तो 15 लाख रुपए की सेल है, उसका 15% 2,25,000 रुपये आपकी फिक्स कॉस्ट आ जाती है, which remain same at all level. Yes और नो? तो आपको कुछ नहीं करना, फिक्स कॉस्ट तो हर बार 2,25,000 रहेगी और वेरिएबल कॉस्ट आपको हर बार 60% लेनी है। समझ में आई बात? श्योर, पक्का। इसके बाद while the company's required rate of return is 12%, Mosaic Limited is currently allows customer 30 days credit but is considering to make it 60 days to increase the sales. It has been estimated that this change in policy will increase the sale by 15%, while bad debts will increase from 1% to 4%. Bad debts आपके 1 से 4 हो जाए। It is not expected that policy change will result in increase in fixed cost and creditors and stock will be unchanged. कोई फिक्स कॉस्ट में इंक्रीमेंट नहीं होगा। तो अभी क्वेश्चन तो यार अपने आप करो आप। प्रेजेंट पॉलिसी गिवन है, वो कह रहा है आपकी जो सेल्स है वो 15% बढ़ जाएगी, तो 15 लाख से 15% इंक्रीज करिए, 15 lakh plus 15% of 15 lakh, this comes out to be 1725। Variable cost आपकी कितनी है? 60% ऑफ सेल, तो 15 लाख का 60% 9 लाख, और यहाँ पे 17,25,000 का 60% 10,35,000। Fixed cost will remain same, this comes out to be the balance. Bad debts will be initially 1%, तो 15 लाख का 1% 15,000, लेकिन यहाँ 17,25,000 का 4% हम निकालेंगे, which will be 69,000 expected profit. अब हमें निकालने हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तो बताओ कैसे निकलती है आप, अब ये तो बता दो यार। 11,25,000 रुपये यहाँ पर टोटल कॉस्ट, क्योंकि फिक्स कॉस्ट भी है। कलेक्शन पीरियड हमारा बेटा 30 दिन है और उसका कितना परसेंट, 12%, ठीक है। तो 11,25,000 का अगर हम निकालते हैं तो सीधा सीधा ये आ रहा है, हाँ, 11,250 रुपये, ठीक है। सेम वे यहाँ पर 1035 प्लस 225, ये आपका हो जाएगा कितना, 12,60,000। 12,60,000 का तीस बटा तीन सिक्सटी, सॉरी क्योंकि अब 60 हो गया ना हमारा, इंटू ट्वेल्व बाय हंड्रेड आप इसे करेंगे, ठीक है। तो ये आपका मोटा मोटा कितना आएगा, 25,200 रुपये। कैलकुलेट किया, चीटिंग नहीं करी। तो अगर आप देखें तो यहाँ ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट माइनस हो जाएगी आपकी, तो नेट बेनिफिट आ रहे हैं 348750 या 37800। तो क्योंकि यहाँ पर नेट बेनिफिट ज़्यादा है तो आप इसके लिए जा सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन आप खुद ही करें, इसमें कुछ ऐसा नया नहीं है, जस्ट आपकी प्रैक्टिस के लिए करवा रहा हूँ। Since net benefit in proposed policy more than the proposed policy then it should be accepted. Opportunity cost ये निकाल रखी, वहाँ मेहनत की जरूरत ही नहीं थी। फटाफट इसको अपने आप करेंगे, कहीं फंसते हैं तो देखिएगा, ठीक है, अदरवाइज कोई ऐसी दिक्कत नहीं। और देखो क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस हैं, फ्री का क्वेश्चन है ये 6 नंबर का जो आता है इसके ऊपर। चलिए एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और जनरली बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में और इंस्टीट्यूट्स में पूछा गया है, ध्यान से देखिए इसे।
A company is presently having credit sales of 12 lakh, उसकी क्रेडिट सेल है अभी 12 लाख रुपए की। The existing credit term are 1/10 net 45। इसका मतलब क्या है, इसको पढ़ना सीखिए। 1/10 नेट 45, इसका मतलब है कि अगर कस्टमर 10 डेज में पेमेंट कर देते हैं तो उन्हें 1% का कैश डिस्काउंट दिया जाता है, अदरवाइज उनको 45 डेज में तो पेमेंट करनी ही करनी है। देखिए होता क्या है, बिजनेसमैन चाहता है कि डेटर से फटाफट पैसा आ जाए, क्योंकि फटाफट पैसा आ जाएगा तो उसका फायदा है ना यार, बिजनेस में आप उसे सर्कल में ले पाओगे। तो 1/10 नेट 45 का मतलब क्या है, जो डिनोमिनेटर में लिखा है इसका मतलब आप 10 डेज में पेमेंट करते हो तो 1 मतलब 1% का कैश डिस्काउंट मिलेगा, अदरवाइज नेट 45, 45 डेज में तो करनी ही करनी है। ये आपको इंटरप्रेट करना आना चाहिए, इसलिए आपको इसका क्वेश्चन करवाया जा रहा है। Average collection period is 30 days, average collection period है 30 दिन का। The current bad debt losses is 1.5%। देखिए आप कहेंगे सर यहाँ तो नेट 45 डेज आपने बोला कि अदरवाइज 45 डेज में करनी और कह रहे हैं एवरेज कलेक्शन पीरियड 30 दिन है। तो देखो ये तो हमने अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस ले रखी है कि भैया अगर 10 दिन में पेमेंट कर दोगे तो 1% कैश डिस्काउंट मिल जाएगा, अदरवाइज मैक्सिमम 45 डेज में करनी है। कुछ जल्दी भी करते होंगे, बाद में भी करते होंगे, कुछ 10 दिन के बाद भी कर देते होंगे, कोई हमने ये थोड़ा ना बोल रखा है कि इतने दिन पे ही लेंगे। तो हमारा on an average collection period 30 दिन का है कि 30 दिनों में हमारी ऑन एन एवरेज पेमेंट आ जाती है। करंटली बैड डेट्स है 1.5%। In order to accelerate the collection process further as also to increase sales, the company is contemplating liberalization of its existing credit terms to 2/10 net 45. Company जो है अपने थोड़ा सा कलेक्शन पीरियड को फास्ट करने के लिए, सेल्स को इंक्रीज करने के लिए जो पॉलिसी ऑप्ट करना चाहती है वो चाहती है कि 10 डेज में अगर कोई पेमेंट करे तो हम उसे 2% का कैश डिस्काउंट दे दें, अदरवाइज 45 डेज में तो करना ही करना है। देखिए असली बिजनेसमैन है ये, कभी भी डेज बढ़ा के फायदा नहीं होता। जो भी आपने 3 क्वेश्चन पढ़े कि उसमें 30 के 40 दिन कर दो, 50 दिन कर दो, भैया डिस्काउंट दो, पैसा लो फटाफट, बनिए की बुद्धि यहीं चलती है। It is expected that sales are likely to be increase by 1/3 of existing sales, और बैड डेट जो है वो 2% ऑफ सेल्स हो जाएंगे एंड एवरेज कलेक्शन पीरियड जो है वो 20 डेज का रह जाएगा। The contribution to sales ratio of the company is 22% and opportunity cost of investment is 15%.
50% and 80% of the customers in terms of sales revenue are expected to avail cash discount under existing and liberalization scheme. मतलब पहले हमारे 50% कस्टमर जो हैं इस पॉलिसी को ऑप्ट कर लेते थे, मतलब वो 10 दिन में पेमेंट कर देते थे। अब हम 10 डेज में क्योंकि 2% कैश डिस्काउंट देंगे तो हमारे 80% कस्टमर जो है 10 डेज में पेमेंट कर देंगे। लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो आपको मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखिए। 50% 80% of customers in terms of sales revenue are expected to avail cash discount under existing and liberalization scheme respectively. Tax rate जो है वो क्या है? 30%. Should the company change its credit term assuming 360 days in a year? One of the wonderful question that you have to practice and you have to revise at the time of examination. Very very important, इसे मार्क कर लीजिएगा। फिर अब करना इसे हम शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले कैश डिस्काउंट निकालते हैं। 12 लाख की सेल थी, 50% कस्टमर कैश डिस्काउंट लेते थे, तो सिंपल सी बात 12 लाख है, इसके 50% कस्टमर्स कैश डिस्काउंट लेते थे और कितना डिस्काउंट? 1%। यस और नो? तो कैश डिस्काउंट कितना हो गया आपका? 6000 रुपये। नई पॉलिसी के अंदर अगर हम बात करें, जो हमारी सेल्स है वो 1/3 बढ़ जाएगी, मतलब 12 लाख सेल्स है वो 1/3 आपकी जो है वो बढ़ जाएगी, 1/3 ऑफ 12 लाख जो है वो आपका बढ़ जाएगी, कितनी हो जाएगी? 16 लाख हो जाएगी। और अब 80% कस्टमर जो है डिस्काउंट की फैसिलिटी ले लेंगे और अब डिस्काउंट कितना होगा? 2%। तो अगर आप ये देखें तो इसको कैलकुलेट करके तो ये कितना आता है भाई, ये हमारा आ रहा है 25,600 रुपये। ठीक है, सिंपल सी चीज़ है, कुछ इसमें नया नहीं है। इसके बाद अगर आप ध्यान से देखें क्रेडिट सेल्स, वेरिएबल कॉस्ट, उसने बोला था कंट्रीब्यूशन जो है वो 22% है, उसने बोला था contribution to sales ratio. Fixed cost की उसने कोई बात ही नहीं करी क्वेश्चन में, तो वेरिएबल कॉस्ट ऑब्वियसली 78% होगी अगर कंट्रीब्यूशन 22 है, तो ये 100 माइनस 22 इतना तो आप कॉस्टिंग में आप करके आए हैं, तो 936 और 1248, यस और नो? हाँ या ना? श्योर। यहाँ 936, यहाँ 1248, कैसे आया? 16 लाख का 78% और वो 12 लाख का 78%, ये आपकी कॉस्ट है। अब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आप निकाल सकते हैं भाई, 9,36,000 रुपये थी, पहले आपका जो कलेक्शन पीरियड था 30 दिन का था, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न जो है अगर आप बात करें यहाँ पर opportunity cost of investment receivable 15% pre tax, तो ये हमेशा पोस्ट टैक्स लेना होता है हमें। टैक्स रेट देखिए क्वेश्चन में टैक्स रेट आपको गिवन है कितना, 30%। प्री टैक्स इन्वेस्टमेंट रेट ये आपका कितना है, पंद्रह परसेंट। तो ये हमेशा आपने पीछे कैपिटल बजटिंग में भी देखा है ये बात, पोस्ट टैक्स हमें रेट ऑफ रिटर्न लेना होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। तो सिंपल सा तरीका होता है, टैक्स रेट कितना है थर्टी परसेंट, तो आप क्या करते हैं जो भी फिफ्टीन परसेंट है हंड्रेड माइनस टैक्स रेट करके परसेंटेज निकाल दीजिए। तो फिफ्टीन परसेंट हंड्रेड, टैक्स रेट कितना है आपका तीस परसेंट, तो ये आप सॉल्व करेंगे फिफ्टीन का seventy percent comes out to be ten point five percent. इस बार उसने रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न सीधा सीधा नहीं दिया जो कि हमेशा गिवन होता है, इस बार उसने टैक्स रेट दे दिया और प्री टैक्स रेट दे दिया फिफ्टीन परसेंट, तो पोस्ट टैक्स हम निकाल लेंगे, इतने अब हम मास्टर हो चुके हैं, इतने हम कॉस्टिंग एफएम पढ़ चुके हैं, तो टेन पॉइंट फाइव, ठीक है, आपका ये आ जाएगा कितना eight one nine zero. Same way propose scheme में ट्वेल्व लाख फोर्टी एट थाउजेंड, जो हमारा कलेक्शन पीरियड है वो ट्वेंटी डेज का हो जाएगा, बहुत बढ़िया, और यहाँ पर भी टेन पॉइंट फाइव, ठीक है, ये हो गया सेवन टू एट जीरो। क्लियर। अब ध्यान से देखिए, तो क्रेडिट सेल ये थी, बैड डेट्स आपके पहले डेढ़ परसेंट थे, अब दो परसेंट हो जाएंगे, तो बारह लाख का डेढ़ परसेंट और अब आपका दो परसेंट। फिर इसके बाद आपका कैश डिस्काउंट छः हज़ार पच्चीस छः सौ आपने निकाल लिया, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इस बार टैक्स रेट क्वेश्चन में गिवन है तो उसका टैक्स ले लेंगे, टू फोर्टी का थर्टी परसेंट सेवेंटी टू और eight eight three two zero profit after tax. Opportunity cost आपने निकाल ही रखी है तो ये आपके नेट प्रॉफिट आ गए। तो हमारे क्योंकि नेट प्रॉफिट बढ़ने हैं तो हमें पॉलिसी एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन में यूनिक क्या था, एक तो ये वन बाई टेन नेट forty five, और दूसरी चीज़ ये जो टैक्स रेट अभी तक क्वेश्चंस में नहीं गिवन होता था, इस बार टैक्स भी आपको गिवन था। समझ में आई बात? तो फटाफट इस क्वेश्चन को अपने आप करिए और एग्जाम टाइम पे इसको बहुत अच्छे से रिवाइज करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आठ नंबर तक का आपसे पूछा जा सकता है। हेलो फ्रेंड्स, जो आपका इन्वेंट्री मैनेजमेंट है वो आपका सेम है जो आप कॉस्टिंग के अंदर मटेरियल कॉस्टिंग पढ़ते हैं। तो अगर आपने वो रिवाइज कर रखा है तो फटाफट एक बार उसके सारे क्वेश्चंस देख लीजिए, एक भी नया कॉन्सेप्ट नहीं है। और अगर आपने मटेरियल कॉस्टिंग रिवाइज नहीं कर रखा तो एक बार उसे रिवाइज करके फिर इन्वेंट्री मैनेजमेंट कर लीजिए। Not even a single question is there जो आउटसाइड द कोर्स हो, एकदम सेम टॉपिक है, सेम हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट है, कुछ भी एक भी परसेंट डिफरेंट नहीं है। जो ईओक्यू आप वहां पढ़ते थे वही ईओक्यू यहाँ आपको पढ़ना है। तो एक बार फटाफट मटेरियल कॉस्टिंग आप रिवाइज कर लीजिए अपना और फिर इन्वेंट्री मैनेजमेंट के सारे क्वेश्चन कर लीजिए।
चलिए अब स्टार्ट करते हैं ट्रेड पेबल मैनेजमेंट। इसमें क्या है, जैसे आपने ट्रेड रिसीवेबल मैनेजमेंट में देखा था कि आप डेटर्स को ऑफर करते हो टू बाई टेन नेट forty five, क्या मतलब था इसका कि अगर दस दिन में पेमेंट कर दी तो दो परसेंट डिस्काउंट, नहीं तो फोर्टी फाइव डेज में करनी ही करनी है। सेम वे आपके क्रेडिटर्स आपको ऑफर देते हैं कि भैया दस दिन में पेमेंट कर दोगे तो दो परसेंट डिस्काउंट, नहीं तो पैंतालीस दिन में तो करनी ही है। अब आपको ये डिसीजन लेना होता है कि आप उसे दस दिन में पेमेंट करें या उस पैसे को रोक के रखें और पैंतालीस दिन बाद पेमेंट करें। अनडाउटेडली अगर आपको सौ की पेमेंट करनी है और आप दस दिन में कर देते हैं, टेन डेज में कर देते हैं, तो आपको नाइन्टी एट ही करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप वही चीज फोर्टी फाइव डेज में करते हैं तो फिर आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो आपको ये देखना है क्या आपके पास कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी है कि आप पैंतीस दिन डिले करें और इस दो रुपए से ज्यादा एडवांटेज ले सकें। भाई क्रेडिटर तो कह ही रहा है कि दो रुपए का एडवांटेज दे दूंगा, सौ रुपए की पेमेंट है, दस दिन में करो, नाइन्टी एट देनी पड़ेगी। अब आप ये देखिए, अगर आप फोर्टी फाइव डेज में करते हैं तो आपको पूरी सौ देनी पड़ेगी। तो इज देयर एनी अपॉर्चुनिटी कि आप अगर पेमेंट डिले करें थर्टी फाइव डेज तो आप दो रुपए से ज्यादा कमा पाए। तो इट डिपेंड करता है आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ फंड्स पे। Let us take an example कि दस हजार रुपए की पेमेंट करनी है, अगर आप डिस्काउंट रिफ्यूज करते हैं तो आपको पूरी दस हजार करनी पड़ेगी, हाँ या ना। लेकिन उस केस के अंदर आप अपने फंड्स को इन्वेस्ट कर सकते हैं, यस और नो। आप अपने फंड्स को इन्वेस्ट कर सकते हैं। कितने इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये एक बहुत डिबेटेबल क्वेश्चन होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। आप सिंपल सी बात समझिए, आपको दो परसेंट का डिस्काउंट मिलता है तो आपको कितनी पेमेंट करनी पड़ती है, नाइन्टी एट हंड्रेड। तो आप नाइन्टी एट हंड्रेड ही मान के चलेंगे, आप दस हज़ार नहीं लेके चलेंगे। तो अगर आप ये नाइन्टी एट हंड्रेड की पेमेंट रोकते हैं पैंतीस दिन के लिए, ये सोचते हैं कि मैं अपने लेवल पे से इन्वेस्ट करूं और आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है पच्चीस परसेंट, तो नाइन्टी एट हंड्रेड पच्चीस परसेंट और कितने डिले कर रहे हैं, thirty five days, three sixty days in a year लेते हैं, तो इस पे आप कितना ब्याज कमा पा रहे हैं, दो सौ अड़तीस रुपये। इन शॉर्ट अगर आप पेमेंट करते, एक्सेप्ट करते डिस्काउंट, आपको नाइन्टी एट हंड्रेड की पेमेंट करनी पड़ती, आपने रिफ्यूज किया, दस हज़ार पेमेंट कर रहे हैं लेकिन आप दो सौ अड़तीस कमा रहे हैं उस पर, तो एक तरह से आपकी जेब से जो है नौ हज़ार सात सौ बासठ रुपये ही जा रहे हैं। मतलब डिस्काउंट रिफ्यूज करने में ही आपको फायदा है।
अरे सिंपल सी चीज़ है, अभी जो डेटर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते थे आप, डेटर को आप ऑफर देते थे, अब क्रेडिटर आपको ऑफर दे रहा है कि भैया पेमेंट कर दे जल्दी। अब आप देखो कि आपके पास कोई दूसरा प्रपोजल है, दूसरा प्रपोजल है जी, आप वहां इन्वेस्ट कर सकते हो तो कर दो। समझ में आई बात? तो एक सिंपल सी चीज़ है, इसके अंदर कुछ नहीं है। ICAI ने क्वेश्चन बड़ा गलत तरीके से बना के दिया, इसका जो रियल क्वेश्चन है वो हम प्रैक्टिस करते हैं इस वीडियो के बाद। समझ में आई बात? क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत रेयर होते हैं इसके ऊपर, लेकिन एक क्वेश्चन है जो मैं इसके बाद आपको बताने जा रहा हूँ, वो जरूर करिएगा।